Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 19th of January 2023. तो गाइस आज है तारीख 19 January 2023 और है थर्सडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोग को मैप में जाकर देखना है क्यूबा को, काफ़ी चर्चा में है तो उसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, Which of the following gives global gender gap index ranking to the countries of the world? अगर मैं सिंपल से शब्दों में बताऊं तो नीचे ऑप्शन में आपको चार बॉडीज़ के नाम दिए गए हैं। इन चार बॉडीज़ में से कौन सी एक बॉडी है जो कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को रिलीज करती है? ऑप्शन ए बोलता है World Economic Forum, option B United Nation Human Rights Council, option number C UN Women, या फिर option number D World Health Organization. तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। अच्छा, थंबनेल में मैंने मोस्ट पावरफुल कंट्रीज़ इन 2023 को क्यों मेंशन किया है, क्योंकि यहाँ पर इसको लेकर एक इंडेक्स रिलीज हुआ है जिसका नाम है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023। तो जो 2023 का इंडेक्स है इसके अंदर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन अब की बार देखने को मिलेगी जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा रेलिवेंट है। अच्छा, क्या इस इंडेक्स के अंदर डायरेक्टली ये बताया गया कि हाँ कौन सी कंट्री कितनी ताकतवर है? नहीं, यहाँ पर इस पर्टिकुलर इंडेक्स में मिलिट्रीज़ को कवर किया जाता है कि कौन से देश की मिलिट्री सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट है, कौन से देश की मिलिट्री का सबसे ज़्यादा बजट है, उसके कंट्री का डिफेंस बजट सबसे ज़्यादा है। तो बेसिकली यहाँ पर मिलिट्री की बात की जाती है, कौन से देश की मिलिट्री सबसे ज़्यादा पावरफुल है। इन जनरल बात करें तो किसी भी देश की, देखो अगर कोई मिलिट्री सबसे ज़्यादा पावरफुल है तो वो देश भी पावरफुल माना जाता है। तो ग्लोबल फायर पावर 2023 हुआ है रिलीज़। इससे पहले लगातार पिछले कुछ सालों से ये इंडेक्स रिलीज़ होता हुआ आया है। हमने हर साल इस इंडेक्स को कवर किया है, चाहे वो 2022 का हो, चाहे वो 2021 का हो, इवन चाहे वो 2020 का हो। और मैं आपको बता दूं, इंडिया की रैंक पिछले लंबे समय से फोर्थ नंबर पर है। और कल मैंने आपको जब आर्मी डे के बारे में पढ़ाया था तो कल ही मैंने आपको इसके बारे में मेंशन किया था कि जो इंडिया की आर्मी है वो फोर्थ स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी के अंदर में आती है। अभी हम लोग ओवरऑल बात करेंगे एग्जैक्टली क्या डेटा है। आपकी बार कुछ इंपॉर्टेंट चेंजेस भी हुए हैं तो वो भी आपको एग्जामिनेशन के लिए पता होने चाहिए। तो डायरेक्टली आप इनकी वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो। वेबसाइट को विजिट करोगे तो आपको ये रैंकिंग्स नजर आएंगी। तो स्टार्टिंग की टेन कंट्रीज़ की अगर हम लोग बात करें तो फर्स्ट नंबर पर आता है यूएसए। यूएसए का जो डिफेंस बजट है जो पहले था आपकी बार भी वही है, कोई ज़्यादा यहाँ पर चेंज हुआ नहीं है। लेकिन यूएसए यहाँ पर टॉप पर है पिछले कुछ लंबे समय से, क्योंकि यहाँ पे यूएसए की मिलिट्री सबसे ज़्यादा पावरफुल मानी जा रही है। इनका डिफेंस बजट भी बहुत ज़्यादा आगे है बाकी सारी दूसरी कंट्रीज़ के कंपैरिजन में। दूसरे नंबर पर आता है रशिया, देन थर्ड नंबर पर है चाइना और फोर्थ नंबर पर आता है इंडिया। और मैं आपको बता दूं 2019, 20, 21, 22 ये जो पिछले चार साल थे, इन चार सालों के अंदर भी भारत की रैंकिंग चार पर ही थी और अभी यहाँ पर हम लोग अगेन फोर्थ नंबर पर ही हैं। जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे, विजिट करोगे तो आपको और डिटेलिंग्स जानने को मिलेंगी। तो भारत का डिफेंस बजट अभी जो भारत से ऊपर जितनी कंट्रीज़ है ना उनके कंपैरिजन में थोड़ा सा पीछे है। दैट इज़ वाई हम लोग फोर्थ नंबर पर पिछले लंबे समय से स्टैंड करे हुए हैं इस फायर पावर इंडेक्स के अकॉर्डिंग। देन फिफ्थ नंबर पर आता है यूनाइटेड किंगडम, सिक्स नंबर पर आता है साउथ कोरिया और सेवेंथ नंबर पर आता है पाकिस्तान। यहाँ पर आपको हमारी नेबरिंग कंट्री के बारे में जानना ज़रूरी है, तो सेवेंथ नंबर पर पाकिस्तान है और चाइना हमसे एक नंबर ऊपर है, थर्ड नंबर पर चाइना है, ठीक है। बाकी एट नंबर पर जापान है और नाइन्थ नंबर पर फ्रांस, टेंथ नंबर पर इटली। ये यहाँ पर टॉप टेन कंट्रीज़ के बारे में ध्यान में रख सकते हो। वैसे ऊपर टॉप फाइव भी ध्यान रखोगे तो याद रहेगा, वन डे एग्जामिनेशन के अंदर डायरेक्टली सवाल यहाँ पर पूछा जा सकता है। नाउ अब आपका क्वेश्चन होगा कि इसमें टोटल कितनी कंट्रीज़ को लिया जाता है, कितने कंट्रीज़ का ये इंडेक्स होता है। तो 145 कंट्रीज़, 145 कंट्रीज़ को यहाँ पर इस इंडेक्स में कवर किया जाता है। अब हमने टॉप फाइव कंट्रीज़ और टॉप टेन कंट्रीज़ को देख लिया है कौन कौन से यहाँ पे इस लिस्ट के अंदर हैं। अब टॉप बॉटम को भी देख लेते हैं, क्योंकि बॉटम को लेकर भी सवाल आपसे बन सकता है। कई बार एग्जामिनेशन के अंदर उस पर्टिकुलर इंडेक्स में बॉटम कंट्रीज़ के बारे में पूछा गया है। तो बॉटम में बात करें तो सबसे लास्ट में आता है भूटान, ठीक है। भूटान भी हमारी एक नेबरिंग कंट्री है, तो आपने ये भी ध्यान में रखना है। 145 यहाँ पर इसकी रैंकिंग दी गई है। देन भूटान से पहले 144 पर है बेनिन, देन उससे पहले मोल्दोवा, देन आता है Somalia, then Liberia, then Suriname, then Belize, then Sierra Leone, then Iceland, उसके बाद में सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक और पनामा, देन 134 नंबर पर आता है कोसोवो। तो ये लास्ट ही कुछ कंट्रीज़ आपको नजर आएंगी, ठीक है। चलो ये बात भी क्लियर हो गई। और कोई बदलाव हुआ है? हाँ, हर साल ना कुछ ना कुछ कंट्रीज़ यहाँ पर ऐड होती रहती हैं। तो अब आप देखोगे साल 2023 के अंदर कुछ नए देश यहाँ पर ऐड हुए हैं। वो कौन कौन से हैं? यहाँ पर बेलीज, बेनिन और सेनेगल।
तो ये तीन देश हैं जो कि न्यूली एडेड हैं 2023 के अंदर में, ऐसा खुद यहाँ पर इस इंडेक्स के फ्रंट पेज पर मेंशन किया गया है। आई होप आपको इसके बारे में क्लैरिटी मिल चुकी होगी, ध्यान रखना। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। नाउ नेक्स्ट पेज पर आते हैं। एक और बहुत ज़्यादा रेलिवेंट आर्टिकल है, काफ़ी डिटेल में डिस्कस करूंगा। और आपको पता होगा आज से कई दिनों पहले मैंने इसके बारे में चर्चा की हुई है अपने मॉर्निंग वाले वीडियो में। लेकिन इस पर्टिकुलर आर्टिकल में बात किस चीज़ के बारे में की जा रही है, वो है जैन कम्युनिटी प्रोटेस्ट के बारे में। तो आपने देखा पिछले कुछ सप्ताह से लगातार जो जैन समुदाय है वो लगातार प्रोटेस्ट कर रहा है केंद्र सरकार के खिलाफ। उसके पीछे का रीज़न क्या है वो भी आपको समझना होगा, क्योंकि काफ़ी दिन हो चुके हैं पढ़े हुए, तो एक रिवीजन भी हो जाएगा। जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, वो बेसिकली एक रिवाइज़ कर लेंगे। और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं यहाँ पे जो कि डायरेक्टली आपसे प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, वो भी मैं आपको क्लियर करवाऊंगा। अब ये तो आर्टिकल है जिसकी वजह से हमें पढ़ना पड़ रहा है, लेकिन इस आर्टिकल का जब तक आप बैकग्राउंड नहीं समझोगे कि आखिरकार क्या हो रहा है तब तक ये आर्टिकल समझ में नहीं आएगा। तो पहले मैं आपको पिछली सारी न्यूज़ कवर करवाता हूँ इस आर्टिकल से रिलेटेड, तब जाके आपको यहाँ पर ये नई वाली जो न्यूज़ है ये समझ में आएगी। ठीक है, चलो मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। तो स्क्रीन पर आप नीचे देख सकते हो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर नज़र आएगी। पिछले कुछ सप्ताह से जो जैन समुदाय हैं वो लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं, लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं सरकार के खिलाफ में, केंद्र सरकार के खिलाफ में, और देश भर में अलग अलग जगह पर प्रोटेस्ट चला था, ये आपको याद होगा। अच्छा, इस प्रोटेस्ट के पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न है दो इंपॉर्टेंट जगह। एक है सम्मेद शिखर जो कि बेसिकली परस, पारसनाथ हिल पर है, और ये जगह कहाँ पर है? झारखंड के अंदर। तो झारखंड के अंदर सम्मेद शिखर है, एक पवित्र जगह है जैन कम्युनिटी के लिए। एक जगह इसको लेकर प्रोटेस्ट चल रहा है। दूसरी जगह जो है वो है शेत्रुंजया हिल्स। शेत्रुंजया हिल जो कि बेसिकली गुजरात के अंदर में है, वहाँ पर भी एक कह सकते हो पवित्र जगह है जैन कम्युनिटी के लिए। तो ये दो जगह हैं जो कि बेसिकली आज के समय पर प्रोटेस्ट का रीज़न बनी हुई हैं। अच्छा, इसके पीछे का रीज़न क्या है उसको हम लोग समझेंगे आगे। उसको समझने से पहले आपको यहाँ पर समझना होगा सम्मेद शिखर जी के बारे में, और दूसरा आपको समझना होगा शेत्रुंजया हिल्स के बारे में। देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी दिनों से चर्चा में है लगातार, प्रीलिम्स में डायरेक्टली आपसे सवाल बन सकता है, तो आपने यहाँ पर इसके बारे में सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पता होना चाहिए। सम्मेद शिखर जी की जब हम बात करते हैं तो मैंने आपको बता दिया झारखंड के अंदर जो गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर परसनाथ हिल है, वहीं पर आपको ये सम्मेद शिखर जी देखने को मिलेगा। अगर मैं आपको पिक्चर दिखाऊं तो इस प्रकार से यहाँ पे परसनाथ पहाड़ी के ऊपर बिल्कुल ऊपर चोटी पर ये आपको सम्मेद शिखर जी देखने को मिलेंगे। ये बेसिकली जैन समुदाय के लिए एक पवित्र तीर्थ स्थल भी एरिया माना जाता है, तो ये काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट है, पॉइंट ध्यान रखना। तो जैन कम्युनिटी के अंदर एक सबसे बड़ा जो पवित्र स्थल है वो बेसिकली वो एरिया कहलाता है, मैंने आपको बताया। और जैनिज्म के अंदर दो सेक्शंस होते हैं, एक होते हैं दिगंबराज और एक होते हैं श्वेतांबराज। दोनों के लिए ही वो प्लेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये आपने क्लियर किया। उसके बाद क्वेश्चन ये उठता है कि आखिरकार इनको हम तीर्थ स्थल क्यों बोलते हैं, जैन कम्युनिटी के अंदर क्या यहाँ पर ऐसी चीज़ें हैं। तो आपको पता होगा कि जैसे हर एक रिलीजन के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना, उसमें से जैन कम्युनिटी के अंदर में 24 जैन तीर्थंकर्स हैं, ठीक है।
जैसे सिखिज्म में है, सिखिज्म में टेन गुरुज हैं, वैसे यहाँ पर जैन में ट्वेंटी फोर तीर्थंकार्स हैं। इन 24 तीर्थंकार में से जो 20 तीर्थंकार जैन तीर्थंकार देखने को मिलते हैं, इन्होंने इस शिखरजी टेम्पल पर मोक्ष की प्राप्ति की थी, यानी सेल्वेशन को अचीव किया था। इस वजह से यहाँ पर ये प्लेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती है फॉर दी जैन कम्युनिटी। बाकी जो जैन लिटरेचर है जनातम धर्मकथा, वहाँ पर भी बेसिकली इस प्लेस के बारे में कई बार मेंशन किया गया है, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। तो जैनिज़्म के अंदर में जो इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है ना, उन्हीं में से एक टेक्स्ट है जनातर धर्मकथा। यहाँ पे बोला जाता है कि ये जो टेम्पल है सम्मेद शिखर जी, इसके बारे में जो ट्वेल्थ सेंचुरी की बायोग्राफी है पार्श्वनाथ के ऊपर, तो उसके अंदर भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा चर्चा में रहती है, तो आपने यहाँ पे ध्यान में रखना है। बाकी सम्मेद शिखर जी का इंपॉर्टेंस क्या है, तो इंपॉर्टेंस ये है कि मैंने आपको बताया कि आपने देखा कि किस प्रकार से यहाँ पर एक पवित्र स्थल है जैन कम्युनिटी के अंदर में। दूसरी चीज़ यह है कि हर साल थाउजेंड ऑफ जैन्स जो हैं, हर साल हज़ारों जो जैन्स हैं वो यहाँ पर सत्ताईस किलोमीटर की जो पहाड़ी है ना वो ऊपर चढ़कर जाते हैं। चढ़कर जाने के बाद में उस टेम्पल को विजिट करते हैं जहाँ पर इन बीस तीर्थंकार ने, यानी कि चौबीस में से जो बीस तीर्थंकार हैं उन्होंने सेल्वेशन को यानी कि मोक्ष की प्राप्ति की थी उस पर्टिकुलर एरिया में, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना। तो ये आपने देखा समेत शिखर जी के बारे में। जो दूसरा इंपॉर्टेंट एरिया है वो भी जैन कम्युनिटी से ही रिलेटेड है, वो है शत्रुंजया हिल्स। इसको हम लोग शेत्रुंजया हिल्स के नाम से भी जानते हैं। इस स्पेलिंग का थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको नजर आएगा। तो ये भी यहाँ पे एक पवित्र टेम्पल माना जाता है जैन कम्युनिटी के अंदर में। ये कहाँ पर स्थित है, लोकेशन ध्यान रखना, ये गुजरात के अंदर जो भावनगर डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर देखने को मिलेगा। और उस डिस्ट्रिक्ट में भी जो पलितना शहर है ना, वहाँ पर एग्जैक्टली शत्रुंजया हिल्स देखने को मिलेगा। उस पहाड़ी के ऊपर ये शत्रुंजया टेम्पल है और वहाँ पे एक मंदिर नहीं है, काफ़ी सारे मंदिर, छोटे-छोटे मंदिर जो है वो बनाए गए हैं जैन कम्युनिटी के। देन बोला जाता है यहाँ पर कि जो पहला, सॉरी, जो ये जगह है ना, ये इतनी पवित्र मानी जाती है क्योंकि यहाँ पर आपको मैंने बताया कि छोटे-छोटे कई सारे मंदिर देखने को मिलते हैं। ये यहाँ पर तैयार किए गए थे जब जो ऋषभ जी थे, यानी कि इन चौबीस तीर्थंकार में से जो फर्स्ट तीर्थंकार हैं वो है ऋषभ। तो जैनिज़्म के अंदर में जो फर्स्ट तीर्थंकार हैं ऋषभ, इन्होंने यहाँ पर अपनी सरमन, अपनी जो टीचिंग्स वगैरह हैं यहाँ पर दी थी इस टेम्पल में पहाड़ी के ऊपर। तो उसके बाद से यहाँ पर ये जो जगह है काफ़ी ज़्यादा पवित्र मानी जाती है जैन कम्युनिटी के अंदर में। बोला जाता है कि जो आदिनाथ, यानी कि इनको ऋषभ के नाम से भी जानते हैं, यानी पूरे जैनिज़्म के ये फाउंडर हैं, इन्होंने वहाँ पर मेडिटेट किया था, रायन ट्री के नीचे बैठकर यहाँ पे मेडिटेट किया था, तो वो उस लिए भी यहाँ पर वो एरिया काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दौरान यानी कान यानी कि नवंबर से लेकर दिसंबर के टाइम पीरियड में आप देखोगे ये जो टेम्पल है ये काफ़ी ज़्यादा क्राउडेड रहता है, बहुत ज़्यादा भीड़ यहाँ पर रहती है। ये बात आपको क्लियर हो गई। तो दोनों लोकेशंस को ध्यान रखना, इतनी डिटेल से इसलिए बताया गया है क्योंकि हर साल लोकेशंस को लेकर कई सारे जो सवाल हैं वो बन जाते हैं। अब आते हैं न्यूज़ समरी के ऊपर, आखिरकार हुआ क्या। चलो दोनों जगह के बारे में आपने डिस्कस कर लिया। अब दोनों जगह को लेकर जैन समुदाय क्यों कर रहा है प्रोटेस्ट इतने सारे दिनों से, तो उसके पीछे का रीज़न यहाँ पर यह है कि पहला तो है झारखंड इशू। हम पहले झारखंड वाले यानी कि समित शिखर जी के बारे में बात करेंगे। तो फरवरी 2019 की बात है, आज से कई साल पहले की बात है, झारखंड की सरकार ने वो जो पारसनाथ एरिया है ना, जहाँ पर मैंने आपको बताया सम्मेद शिखर जी का टेम्पल है, उस एरिया को एक टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर कर दिया। टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर करने का मतलब है कि अब जो लोग हैं ना वो वहाँ पर घूमने के लिए जा सकते हैं। वो एरिया सभी लोगों के लिए यहाँ पर ओपन कर दिया गया है, एज अ टूरिज्म बेसिकली यहाँ पर उसको ओपन किया गया है। तो ये 2019 में झारखंड की सरकार ने किया था। अब होता यह है कि फरवरी 2019 में ये काम किया उन्होंने और उसी साल अगस्त 2019 में जो एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री है उन्होंने उस पहाड़ी को एक इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया, ठीक है ना। और इससे यहाँ पर क्या होगा, इन्होंने बोला कि देखो इस पर्टिकुलर एरिया में जो टूरिज़्म है इसका एक बहुत बड़ा पोटेंशियल है, तो टूरिज़्म को बेसिकली यहाँ पर प्रमोट करने की भी कोशिश की जा रही है। तो ये काम किए गए। तो कहोगे इसमें क्या दिक्कत हुई? दिक्कत ये हुई कि जैन कम्युनिटी का कहना यह है कि इन्होंने 2019 में ये काम कर दिया था, हमें आज तक पता नहीं चला और ना ही हमारे साथ में यहाँ पर कोई बातचीत की गई है। स्टेट को कम से कम यहाँ पर जैन कम्युनिटी के साथ में थोड़ा डिस्कशन करना चाहिए था, बातचीत करनी चाहिए थी, उसके बाद जाकर इनको टूरिस्ट स्पॉट या इको सेंसिटिव जोन उस एरिया को डिक्लेयर करना चाहिए था। इन्होंने डायरेक्टली यहाँ पर सरकार के इस मूव के अगेंस्ट में ही प्रोटेस्ट किया है। उनका कहना यह है कि जो आपने इसको टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर कर दिया है ना, इस, इस, इस बेसिकली स्टेटस को हटा दिया जाए, इको सेंसिटिव जोन का जो यहाँ पे आपने मुद्दा रखा है इसको भी हटा दिया जाए। तो सरकार का डिसीजन था कि इस पर्टिकुलर साइट को एक टूरिस्ट स्पॉट के अंदर बदल दिया जाए, बट लोग यहाँ पर कह रहे हैं कि नहीं, ये जो एरिया है ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा पवित्र है और इसमें हम लोग यहाँ पर एज अ फ़न इसको यूज़ नहीं कर सकते। अब लोग जो है इसको एज अ फ़न यूज़ करेंगे, जाएंगे घूमने के लिए और काफ़ी सारी एक्टिविटीज़ यानी कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ स्टार्ट हो जाएंगी, मीट वगैरह बिकना स्टार्ट हो जाएगा, अल्कोहल बिकना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये जो रीजन है कहीं ना कहीं जैन कम्युनिटी के जो रिलीजियस सेंटिमेंट्स हैं इनको हर्ट करेगा। तो इस वजह से यहाँ पे मांग ये की गई है कि जो आप टूरिस्ट स्पॉट इसको डिक्लेयर कर रहे हो, वापस से जो आपने बोला है उसको वापस ये शब्द ले लो और टूरिस्ट स्पॉट का स्टेटस यहाँ से हटा दो, ठीक है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर जैन्स नहीं चाहते हैं। पहली चीज़ ये आपको क्लियर हो गया। दूसरा, गुजरात में क्या हुआ, गुजरात वाला जो मैंने आपको बताया शेत्रुंजिया हिल्स पर जो टेम्पल है उनको लेकर क्यों विवाद हुआ। अब यहाँ पर दूसरा विवाद इसलिए हुआ कि देखो एक समय पर देखने को भी मिला कि शेत्रुंजिया हिल पर जो टेम्पल है ना, मैंने उसमें बताया कि आपको जो 24 तीर्थंकार हैं उनमें से जो पहले तीर्थंकार हैं उनका रोल काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, उसके बेसिस पर यहाँ पे वो टेम्पल्स बनाए गए। तो एक सीसीटीवी फुटेज देखने को मिला, उस सीसीटीवी फुटेज के अंदर ये पता लगाया गया कि कोई व्यक्ति जाता है टेम्पल के अंदर में और उसने यहाँ पर कुछ ढूंढने ढांढने की कोशिश की होगी, कुछ चोरी करने की कोशिश की होगी, उसको कुछ मिला नहीं। जब मिला नहीं तो उसने यहाँ पे क्या किया, जो फुट स्टेप्स थे, होती नहीं गॉड के फुट स्टेप्स यहाँ पे रखे जाते हैं, फुट स्टेप्स वहाँ पे रखे थे, तो उस व्यक्ति ने क्या किया, उन फुट स्टेप्स को तोड़ दिया।
तो जैन्स का कहना यहाँ पर यह है कि उसने क्यों तोड़ा, इसके ऊपर थोड़ा इन्वेस्टिगेशन किया जाए, इस पूरे के पूरे वैंडलिज्म केस को और ज़्यादा आगे बढ़ाया जाए, इसमें इन्वेस्टिगेशन करके पता लगाया जाए। जब उसको कुछ नहीं मिला टेम्पल के अंदर तो वो निकल जाता वहाँ से सीधा, उसने उसको क्यों तोड़ा। तो यहाँ पर इसके ऊपर वो थोड़ी इन्वेस्टिगेशन की मांग कर रहे हैं। आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई। तो ये बैकग्राउंड समझना बहुत इंपॉर्टेंट था, तब आपको ये आर्टिकल समझ में आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर चलो बैकग्राउंड तो आपने समझ लिया, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, कब हो रहा है, सब कुछ समझ लिया। अब बात ये करते हैं कि न्यूज़ यहाँ पे क्या निकल कर आती है। न्यूज़ ये निकल कर आती है कि हमारी केंद्र सरकार और झारखंड की सरकार, इन्होंने मिलकर डिसाइड कर लिया है कि जो सम्मेद शिखर है ये वापस से एक प्लेस ऑफ पिलग्रिमेज ही रहेगा, ये कोई टूरिस्ट स्पॉट नहीं रहेगा। ये बात यहाँ पर निकल कर आई है। अगर मैं डायरेक्टली ऐसे बता देता ना तो आपको कुछ समझ में नहीं आता, इस वजह से बैकग्राउंड बताया है। तो यहाँ पे सरकार का डिसीजन आ चुका है कि ठीक है, ये यहाँ पर आपकी पवित्र जगह रहेगी, इसको हम टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर नहीं करेंगे। इससे यहाँ पर जैन कम्युनिटी के अंदर काफ़ी ज़्यादा शांति आ चुकी है। क्लियर हो गई बात। तो ये था यहाँ पर पर्टिकुलर पूरा का पूरा मैटर। ये पूरा मैटर यहाँ पे डिस्प्यूट समझाया गया, डिस्प्यूट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, न्यूज़ यहाँ पर केवल इतनी सी थी। तो ये था मामला। आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। अभी जो ये डिसीजन है केवल सम्मेद शिखर के ऊपर आया है, गुजरात वाले केस के बारे में अभी कुछ नहीं पता है, बट सम्मेद शिखर को लेकर ये जो बात है वो मैंने आपको बता दिया कि हाँ बिल्कुल अब इसको टूरिस्ट स्पॉट डिक्लेयर नहीं करेंगे, ये एक पिलग्रिमेज का ही प्लेस रहेगा, यानी ये पवित्र स्थल ही माना जाएगा जैन कम्युनिटी के लिए। नाउ अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना यार वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप लोग पूरा कर सकते हो। अभी जब कह रहा हूँ हाथों हाथ आप सुन रहे होंगे, हाथों हाथ आप बटन को प्रेस कर दोगे ना तो ये टारगेट अभी के अभी अचीव हो जाएगा। ये काम करना है। साथ ही साथ में आप मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा। ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं, आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ पाओगे। प्लस जो भी आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जैसे कि स्टार्टिंग में आपसे मैंने एक प्रीलिम्स का क्वेश्चन पूछा, मैप का क्वेश्चन पूछा, उनके आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दिया करो। पार्टिसिपेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पता चलता रहता है कौन-कौन रेगुलर बेसिस पर पार्टिसिपेट करता है, क्वेश्चंस के आंसर देता रहता है। तो नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर देना बिल्कुल मत भूलना। नाउ एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल है, इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। क्या है आर्टिकल के अंदर? आर्टिकल के अंदर एक आउल के बारे में, उल्लू के बारे में बात कर रहे हैं, जिसका नाम है स्पॉट बिलाइड ईगल आउल। तो ये क्या हुआ है ना, ये जो आउल है ये अभी देखने को मिला है आंध्र प्रदेश के अंदर, खासकर शेषाचलम फॉरेस्ट में। आंध्र प्रदेश में जो ये जंगल है यहाँ पे पहली बार ये आउल देखने को मिला है, इस वजह से न्यूज़ में है। इस आउल का साइंटिफिक नेम है बोबो निपेलेंसिस, ठीक है। बाकी इसको हम लोग स्पॉट बिलाइड ईगल आउल के नाम से जानते हैं, ध्यान रखना, आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। तो खाली इसमें ध्यान क्या रखना है, मतलब एग्जामिनेशन में क्या आ सकता है, तो एक पॉइंट बस खाली यह है कि नाम आपने ध्यान रखा, इसका आईयूसीएन स्टेटस, इसके अलावा कुछ भी ध्यान नहीं रखना है। आईयूसीएन स्टेटस ज़रूर पढ़ लेना।
आईयूसीएन स्टेटस क्या है? वो है लीस्ट कंसर्न कैटेगरी, यानी कि आईयूसीएन में इसको लीस्ट कंसर्न में रखने का मतलब है अच्छी खासी पॉपुलेशन इसकी अवेलेबल है। लेकिन रिसेंटली आंध्र प्रदेश के अंदर जो शेषाचलम फॉरेस्ट है यहाँ पे पहली बार देखने को मिला है, इस वजह से ये आर्टिकल में है। तो आईयूसीएन लीस्ट कंसर्न है, लीस्ट कंसर्न मतलब अच्छी खासी पॉपुलेशन है, लेकिन फिर भी हमें एक प्रोटेक्शन यहाँ पर देना होगा। प्रोटेक्शन नहीं देंगे तो धीरे धीरे इसकी संख्याएँ खत्म होती चली जाएंगी। फिर यहाँ पर वल्नरेबल, फिर उसके बाद एंडेंजर्ड, क्रिटिकली एंडेंजर्ड, ऐसे ऐसे यहाँ पर इसकी जो रैंकिंग है वो देती रहेंगे इस रेड लिस्ट के अंदर, और इससे पता चलता रहेगा ये खतरे में बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। ठीक है, फिर एक समय बाद हो सकता है कि जब हम इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल ना कर पाए, सॉरी इसकी पॉपुलेशन जो है लगातार ख़त्म हो रही है, हम इसको बचा नहीं पा रहे हैं, प्रोटेक्शन नहीं दे पा रहे हैं, तो एक समय बाद ये एक्सटिंक्ट हो जाता है, यानी कि विलुप्त भी हो जाती है प्रजाति। तो ध्यान रखना आईयूसीएन में इसको लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में रखा है, ये डायरेक्टली पूछा जाएगा, इसको एज इट इज़ रटना पड़ता है, डायरेक्टली ही ये आएगा। जहाँ पर भी आप लोग एनिमल्स बर्ड्स को लेकर आईयूसीएन स्टेटस लिखते हो ना, जो भी न्यूज़ में होते हैं एक साल के, उसी में इसको बस खाली नाम और साथ ही साथ में इसका आईयूसीएन ये ऐड कर लेना। आगे आते हैं नाउ अगले इंपॉर्टेंट न्यूज़ आर्टिकल पर आते हैं। इसको आप लोग जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर पाओगे। तो यहाँ पे बात की जा रही है क्यूबा से। क्यूबा जो कि बेसिकली एक कैरिबियन कंट्री है, तो वहाँ की एक एक्टिविस्ट आई हैं, इन्होंने यहाँ पर एशियन कॉलेज ऑफ जर्नलिज्म में लोगों के साथ में बातचीत की है और वहाँ पर इन्होंने कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं जिस बेसिस पर हमें इस आर्टिकल को पढ़ना होगा। उनका क्या कहना है कि भले यहाँ पर क्यूबा के ऊपर यूएसए ने कई सारे सैंक्शंस लगा रखे हों, लेकिन उसके बावजूद भी क्यूबा ने कुछ कैंसर वाली वैक्सीन्स को डेवलप कर लिया है। खासकर जो एल्जीमर वाली बीमारी है ना, इसको लेकर यहाँ पे क्यूबा ने काम किया है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ध्यान रखना, क्योंकि एल्जीमर एक ऐसी चीज़ है जो कि लगातार न्यूज़ में रहती है। तो इन्होंने एशियन कॉलेज ऑफ जर्नलिज्म के साथ में वहाँ के जो बच्चे हैं उन स्टूडेंट्स के साथ में इंटरेक्शन किया, बातचीत की और साथ ही साथ इन्होंने बोला कि क्यूबा ने कोविड नाइन्टीन के समय पर कई सारी वैक्सीन्स को बनाया, 5 वैक्सीन्स को बनाया, जिसमें से पल्मोनरी, प्रोस्टेट और ब्रेस्ट कैंसर के लिए भी यहाँ पर वैक्सीन ये लोग बना चुके हैं। उसके साथ साथ कुछ मेडिसिन बना चुके हैं और वो जो मेडिसिन है, वो जो दवाई है ना, वो एल्जीमर और पार्किंसन जैसी बीमारी को ठीक करेगी। एल्जीमर बीमारी क्या होती है आगे मैं अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, डेमेंशिया भी आप इसको यहाँ पे बोलते हो, ठीक है। तो इनका कहना यहाँ पर यह है कि कुछ ड्रग्स, कुछ दवाइयाँ यहाँ पर इन्होंने बना ली हैं जो कि एल्जीमर जैसी बीमारी को टैकल कर सकती है। क्योंकि एल्जीमर, मैं आपको बता दूं, चाहे वो इंडिया हो चाहे वो दुनिया भर में कोई सी भी कंट्री हो, यहाँ पे सबसे बड़ा जो खतरा है ना लोगों के अंदर, वो एल्जीमर का बना रहता है। कैसा खतरा बना रहता है, इसको लेकर आपको एक डेटा देखने को मिलेगा जो कि आर्टिकल के जस्ट नीचे आपको नजर आ रहा होगा। रिसर्चर्स ने भी यहाँ पर रिसेंटली कुछ ड्रग्स वगैरह बनाई। देखो हमेशा ना इसकी दवाइयों के ऊपर काम चल रहा है, कई बार टेस्ट फेल भी हुए हैं, कभी-कभी यहाँ पर पास हुए हैं, लेकिन दवाइयों में अभी तक फिर भी एक अच्छा एक्यूरेसी रेट नहीं देखने को मिला है जो कि एल्जीमर जैसी बीमारी को ठीक कर सके। रिसेंटली एक और दवाई चर्चा में थी जिसका नाम था लेसेनामैब, ठीक है, जो कि यहाँ पर एल्जीमर वाले पेशेंट्स को थोड़ा ठीक कर सकती थी। अब उसके बाद एक दूसरी दवाई का चर्चा हो रही है यहाँ पर क्यूबा का कहना यह है कि हमने भी यहाँ पर इस प्रकार का कोई ड्रग है जो बनाया है। तो इस वजह से थोड़ा डिस्कस करेंगे आखिरकार ये बीमारी है क्या इतनी खतरनाक जिसको यहाँ पे टैकल करने के लिए सभी कंट्रीज़ लगी हुई है, लेकिन एक प्रॉपर सोल्यूशन हम लोग को मिल नहीं रहा है। ठीक है, बोला यह जाता है कि अभी के समय पर कुछ ही दो चार ही दवाइयाँ देखने को मिलती हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके मेमोरी को इंप्रूव करती हैं, लेकिन फिर भी वो अल्ज़ाइमर जैसी बीमारी को ठीक नहीं कर पाती हैं। अल्ज़ाइमर एक ऐसी डिजीज़ है जो कि क्या करती है, इंसान की जो ब्रेन है, ब्रेन है ना, जो दिमाग है, दिमागी क्षमताओं को कम कर देती हैं, सोचने की शक्ति या और भी काफ़ी सारा जो बर्डन है वो ब्रेन के ऊपर पड़ जाता है, आप ऐसा कह सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, जब भी हम ब्रेन डिसऑर्डर्स की बात करते हैं, दिमागी संबंधित बीमारी की बात करते हैं, तो एक वर्ड आता है डेमेंशिया। डेमेंशिया बेसिकली एक सबसे बड़ा वर्ड है। डेमेंशिया के अंडर में ही अल्ज़ाइमर और ये सारी बीमारियाँ आती हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना दिमागी संबंधित बीमारी, ये दुनिया भर में बहुत ज़्यादा है, लेकिन हमें थोड़ा सा अगर हम बात करें अपने एग्जामिनेशन के लिए पढ़ना हो तो थोड़ा सा इंडिया के बेसिस पर पढ़ना। देखो, साल 2020 की रिपोर्ट है जिसमें बोला गया है कि इंडिया के अंदर में लगभग 5.3 मिलियन के आसपास ऐसे लोग थे जिनकी उम्र 60 से ऊपर है और वो कहीं ना कहीं इस अल्ज़ाइमर जैसी बीमारी या ब्रेन डिसऑर्डर से सफ़र कर रहे हैं। और आने वाले समय पर ये बीमारी बढ़ने वाली है। 2050 तक 14 मिलियन से भी ज़्यादा लोग हो जाएंगे जिनको अल्ज़ाइमर या पार्किंसन जैसी बीमारियों लगी हुई होंगी। अब अल्ज़ाइमर बीमारी आखिरकार है क्या, इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे। ये एक न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, मैंने आपको बताया, आपकी दिमागी संबंधित बीमारी देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है कि जो ब्रेन सेल्स होते हैं जो कि आपको सारा काम करने में एक तरीके से हेल्प प्रोवाइड करवाते हैं, वही ब्रेन सेल्स यहाँ पे बढ़ने लगते हैं, डाई हो जाते हैं, डीजनरेट हो जाते हैं। इसके चक्कर में इंसान की सोचने की क्षमता है ना, या फिर याद रखने की क्षमता, उसकी जो मेमोरी है वो यहाँ पे लॉस होने लगती है। सही से वो बोल नहीं पाता, लिख नहीं पाता, अपने लाइफ के जजमेंट्स या सही से कोई भी जजमेंट नहीं ले पाता, मूड के अंदर तुरंत तुरंत बदलाव आने लगता है। तो ये सारी चीज़ें नज़र आती हैं इस पर्टिकुलर डिसऑर्डर के समय पर। और पहले स्टेज में अगर हम लोग बात करें तो सिम्टम्स, जो लक्षण होते हैं वो थोड़े हल्के होते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये लक्षण और ज़्यादा खतरनाक होते चले जाते हैं। इंसान छोटी छोटी चीज़ों को भी भूलना शुरू कर देता है। तो अल्ज़ाइमर कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा कारण बना पड़ा है ओल्डर एडल्ट्स के अंदर में, खासकर जो बूढ़े लोग हैं उनमें सबसे ज़्यादा बुरी तरह से यहाँ पर ये अफेक्ट करता है। अल्ज़ाइमर डिजीज़ बोला यह जाता है, कैसे होती है, इसके पीछे का कारण है। कारण यहाँ पर यह है कि एक एबनॉर्मल प्रोटीन है, ठीक है, वो जो प्रोटीन है ना वो हमारे ब्रेन सेल्स के आसपास जम जाता है। इसको हम लोग एमिलॉइड के नाम से भी जानते हैं। अब वो एमिलॉइड साथ में जब डिपॉजिट हो जाता है ना, तो वो क्या बना देता है, एक प्लेक बना देता है। और वो जो प्लेक है वो हमारे ब्रेन सेल्स को ज़्यादा ग्रो करने नहीं देता है। मैं आपको एक पिक्चर दिखाता हूँ, ये वाला पिक्चर आप देख पा रहे होंगे। देखो यहाँ पे ना, एक सेकंड में इसको जूम कर लेता हूँ। इस वाले पिक्चर को देखना, यहाँ पे मैं एक लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ, ये वाली, ठीक है, ये लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ।
ये जो ड्रॉ कर रहा हूँ इतने बड़े साइज़ का अगर किसी का ब्रेन है तो वो एक हेल्दी ब्रेन कहलाता है। लेकिन आप देखोगे इस इंसान के अंदर में जो ब्रेन का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा छोटा है। कितना छोटा है यहाँ पर ये आपको ब्रेन का साइज़ दिख रहा होगा, यानी कि इस अल्ज़ाइमर बीमारी के अंदर में ब्रेन का जो साइज़ है ना वो भी श्रिंक हो जाता है, छोटा हो जाता है। ठीक है, हेल्दी ब्रेन जो है बड़ा होता है, लेकिन अल्ज़ाइमर वाली बीमारी में ब्रेन का साइज़ भी छोटा हो जाता है। और होता क्या है कि हमारे जो ब्रेन के अंदर न्यूरॉन्स हैं इनके बीच में कम्युनिकेशन होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तभी आप सारा काम कर पाते हो। तो न्यूरॉन्स काफ़ी सारे हैं, ये आपको देखने को मिलेगा एक हेल्दी न्यूरॉन है। क्या है? एक हेल्दी न्यूरॉन। ये न्यूरॉन जो है ना ये पूरी तरह से डैमेज हो चुका है। और ये डैमेज कैसे हुआ? उसी प्लेग की वजह से। मैंने आपको बताया ना, एक प्रोटीन इकट्ठा हो जाता है एमिलॉइड, है ना, वो इकट्ठा होकर यहाँ पे प्लेग बनाता है, यही हम लोग इसको प्लेग बोलते हैं। ये प्लेग एक तरीके से जंग से आप समझ लो, ये यहाँ पे लग जाएगा ना तो ये कहीं ना कहीं हमारे न्यूरॉन को डैमेज कर देता है। न्यूरॉन आगे यहाँ पे आगे फर्दर दूसरे न्यूरॉन के साथ में कम्युनिकेट नहीं कर पाते। अब दूसरे न्यूरॉन न्यूरॉन के साथ में बातचीत नहीं कर पाएंगे, कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे, तो इससे ब्रेन की जितनी भी कैपेबिलिटीज़ हैं वो सारी की सारी खत्म हो जाती हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। तो यहाँ पे मैंने बताया कि ये जो प्रोटीन है, प्लेक है, ये जम जाता है, इसको हम लोग ताऊ भी बोलते हैं। ये ब्रेन के अंदर ग्रो होने लगता है, जिसकी चक्कर में जो हमारे ब्रेन सेल्स यानी न्यूरॉन्स हैं वो डैमेज होने लगते हैं, ब्रेन सेल्स खत्म होने लगते हैं और इससे ब्रेन का साइज़ भी छोटा होने लगता है। खासकर पैंसठ साल के जो लोग हैं या फिर पैंसठ साल से ऊपर हैं, उनके अंदर ज़्यादातर बीमारियाँ देखने को मिल जाती हैं, जिसको हम लोग अल्ज़ाइमर डिजीज़ के नाम से जानते हैं। और एक और सबसे खतरनाक चीज़ है, अल्ज़ाइमर एक इनक्योरेबल डिजीज़ है, यानी कि एक ऐसी बीमारी जिसको लेकर अभी हम इसको ठीक ही नहीं कर सकते। अगर यहाँ पे ब्रेन सेल्स ख़त्म हो जाए ना तो इसको वापस से लेकर आया जा सके, ये बेसिकली कहीं ना कहीं इम्पॉसिबल है। आने वाले समय पर कोई भी चेंज आए उसकी बात अलग है, बट अभी के लिए यहाँ पर इतना ध्यान रखना होगा। और ख़ासकर वेमेन में सबसे ज़्यादा ये वाली बीमारी यानी अल्ज़ाइमर डिजीज़ देखने को मिलती है as compare to the man. मैंने बोला इसका कोई भी आज के समय पर इलाज नहीं है, दो चार दवाइयाँ हैं जो कि कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत इंसान की जो सर्वाइबिलिटी उसको बढ़ा देती है, थोड़ा इंसान जी जाता है बस, लेकिन वैसा कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट आपको इस बीमारी का देखने को मिलता नहीं है। क्लियर हो गई बात? ध्यान रखना, इन डिजीज़ को लेकर हर साल कहीं ना कहीं हम लोग कुछ ना कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं प्रीलिम्स के अंदर में। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है, इसको जीएस पेपर नंबर टू एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लिंक कर पाओगे। क्या बात की जा रही है, यहाँ पे एक रिपोर्ट रिलीज हो चुकी है जिसका नाम है एसर 2022 रिपोर्ट। तो 2022 की रिपोर्ट है, 2023 लग चुका है, तो पिछले पूरे साल का रिपोर्ट हमारे पास में आ चुका है। हर साल ये रिपोर्ट पब्लिश हो रहा है। एसर इसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ए एस ई आर, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या है? इसकी फुल फॉर्म है annual status of education report. तो अभी 2022 वाली रिलीज़ हुई। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि एग्जामिनेशन के लिए ध्यान में रखनी है वो क्या है कि इस रिपोर्ट को किसने रिलीज़ किया है। तो इसको, इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया गया है प्रथम के थ्रू। प्रथम क्या है, एक एनजीओ यानी कि नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, इसने यहाँ पर इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया है। इसको हाथों हाथ लिख लेना, ठीक है। आगे आते हैं। यह रिपोर्ट बताती है कि इंडिया में कितना कितना एनरोलमेंट हुआ है, है ना, स्कूल के अंदर बच्चों का कितना एनरोलमेंट हुआ है, एजुकेशन का लेवल क्या है, बच्चों की जो रीडिंग करने की, है ना, किताब पढ़ने की क्षमताएं हैं वो कहाँ पर हैं, वो चीज़ें इस रिपोर्ट के अंदर मेंशन की जाती हैं।
अगर इस रिपोर्ट का एक क्रक्स बताऊँ, यानी दो पॉइंट में इस रिपोर्ट को ख़त्म करना हो तो वो क्या है। देखो, इंडिया भर में जो स्टूडेंट्स हैं ना, खासकर क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास एट तक के बच्चों की मैं बात कर रहा हूँ, इन्होंने यहाँ पे क्या किया, प्राइवेट ट्यूशन्स यहाँ पे लेना शुरू किया और ये प्राइवेट ट्यूशन्स बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। 2018 में 26.4% के आसपास बच्चे प्राइवेट ट्यूशन्स ले रहे थे और 2022 में प्राइवेट ट्यूशन्स की संख्या बढ़ चुकी है, 30.5% के आसपास बच्चे प्राइवेट ट्यूशन्स ले रहे हैं, ऐसी बात बताई गई है। दूसरा यहाँ पे बताया गया कि जो सरकारी स्कूल्स हैं, जो गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, इस यहाँ पर बच्चों का जो एनरोलमेंट है वो बढ़ा है। बच्चों के एडमिशन अब की बार गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर इंक्रीज़ होते हुए नजर आए। पिछले 16 साल में पहली बार कुछ इस प्रकार की चीज़ साल 2022 में देखने को मिली है। दूसरा यहाँ पे अब ये तो बात कर ली, उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है रीडिंग का। जब गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर ये प्रॉपरली सर्वे किया गया, ये जो सर्वे किया गया है ना, इस ये बेसिकली 616, ध्यान रखना 616 रूरल डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर में यहाँ पे सर्वे किया गया, 7-8 लाख बच्चों का सर्वे किया गया है। प्रॉपर रिसर्च करने के बाद में इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। यह रिपोर्ट ने बताया कि अगर हम बात करें साल 2018 में जो बच्चों की पढ़ने की क्षमता थी वो काफ़ी अच्छी थी, अब के समय में रीडिंग करने की क्षमताएं काफ़ी ज़्यादा कम हो चुकी हैं। रीडिंग वाली जो यहाँ पर स्किल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम नज़र आ रही हैं और रीडिंग की क्षमता कम होने के साथ साथ जो बेसिकली मैथ्स को सॉल्व करने की जो प्रॉब्लम्स हैं वो सारी कैपेबिलिटीज़ भी अब की बार थोड़ी सी कम हुई हैं, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताया है। कौन कौन से एज के व्यक्ति हैं, कौन कौन से एरिया में कैपेबिलिटीज़ कम हुई है, वो सब बताया गया। वो आपको नहीं पढ़ने की ज़रूरत है, वो आपसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाएगा। केवल और केवल इस रिपोर्ट से जो ध्यान रखने वाली बात है, एसर 2022 रिपोर्ट, इसने बताया गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर एनरोलमेंट इंक्रीज़ हुआ, दूसरा प्राइवेट ट्यूशन्स भी यहाँ पर इंक्रीज़ होते हुए नजर आए हैं, तीसरा यहाँ पर इस रिपोर्ट को किसने रिलीज़ किया है वो है प्रथम, जो कि एक नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। आने वाले समय पर इस टॉपिक के ऊपर कोई भी एडिटोरियल पब्लिश होगा तो वहाँ पे वो राइटर पूरे फैक्ट्स के बात में चर्चा करेंगे, तो वहाँ पे उस एडिटोरियल में आपको काफ़ी सारी बातें कवर करवा दी जाएंगी। आने वाले समय पर लिख के रख लेना, इस पर्टिकुलर आर्टिकल पर एक ना एक एडिटोरियल जो है वो पब्लिश होने वाला है। आगे आते हैं और चलते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पर। आज का Editorial Discussion थोड़ा सा रेलिवेंट है, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि आपके साथ मैं डिस्कस करूंगा। The Hindu के हमारे पास में चार एडिटोरियल हैं जो कि डिटेल से कवर करेंगे। उसके साथ साथ एक एडिटोरियल हम लोगों ने बिजनेस लाइन से लिया है, वो भी बेसिकली The Hindu का ही अखबार है, ठीक है। तो थोड़ा सा टाइम बचा तो मैंने सोचा यार एक और एडिटोरियल पढ़ लेते हैं, तो उसको भी हम लोग यहाँ पे कवर करें। थोड़ा इंपॉर्टेंट है इस वजह से यहाँ पे कवर करवाया जा रहा है। लेकिन आपको पता होगा हमेशा हम लोग Editorial Discussion से पहले एक मेंस का क्वेश्चन लेते हैं। तो मेंस का क्वेश्चन क्या है, 2021 का ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। साल 2021 में UPSC ने मेंस में ये सवाल पूछा था, तो इस सवाल को अटेम्प्ट करना है, ज़रूर से अटेम्प्ट करना है। और इसका मतलब आप UPSC का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिख रहे होंगे। क्वेश्चन क्या बोलता है, analyse the complexity and intensity of terrorism, its causes, linkages, also suggest measure required to be taken to eradicate the menace of terrorism.
अगर मैं हिंदी में यहाँ पर बोलूँ तो आतंकवाद की जो जटिलता है और तीव्रता है, इसके कारण और जो संबंध है, इनका विश्लेषण करें। इसके अलावा आतंकवाद के खतरे को ख़त्म करने के लिए जो आवश्यक उपाय हैं, जो इम्पॉर्टेंट सजेशंस हैं, मेजर्स हैं, वो यहाँ पर आपको बताना, उनका सुझाव देना है, कैसे हम लोग ये कर सकते हैं। अच्छा, आप कहोगे सर आपने ऐसे कैसे इस आर्टिकल को, मतलब इस क्वेश्चन को ऐसे कैसे दे दिया, मतलब कुछ भी ऐसे उठा के दे दिया? नहीं, कल मैंने इसके बारे में पढ़ाया था, आपको पता होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में पढ़ाया था। तो अभी यहाँ पर रिसेंटली एक आतंकवादी को जो है यूएन के अंदर में जो डेजिग्नेशन लिस्ट है उसके अंदर में रखा गया, यूएन डेजिग्नेटेड आतंकवादी घोषित किया गया, पाकिस्तान का वो माकी जो है, है ना। मैंने आपको पढ़ाया था इसके बारे में कल, और कल ही ये सारी चीज़ें बताई थी। तो इसी बेसिस पर ये क्वेश्चन आपको दिया गया है। तो टेररिज्म के ऊपर एक अच्छा सा आंसर आप सभी लोगों ने लिखना है, और लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education mains answer writing, full form लिखना, आपको पर्टिकुलर चैनल मिलेगा जहाँ पर चवालीस हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पे जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिख सकते हो। लिखने के बाद में एक छोटा सा काम और करना है, आप सभी लोगों को एटलीस्ट दो दो आंसर्स को रिव्यू करना है। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स रिव्यू करोगे तो उससे काफ़ी सारे बेनिफिट्स होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे अपने नोट्स में इंक्लूड करने के लिए, साथ ही साथ में सामने वाले के आंसर्स में अगर कोई मिस्टेक होती तो आप उनको बता सकोगे कि यहाँ यहाँ पर आपको एक इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है, बाकी सब बढ़िया है। ठीक है, तो इस कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा ग्रुप रन कर रहा है, ज़रूर करें, ज़रूर उसको विजिट कर कर आएँ। ठीक है, चलो आते हैं एडिटोरियल पर। तो आज जो है ये दोनों एडिटोरियल बिल्कुल सिमिलर हैं, दोनों के बारे में डिस्कशन करेंगे। बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के बारे में चर्चा कर रहे हैं, आपको केशवानंदा भारती केस के बारे में बताऊंगा, उसके साथ साथ बताऊंगा कि आखिरकार सरकार और आज के समय में जुडिशरी के बीच में कितना ज़्यादा टसल बढ़ चुका है, सरकार जुडिशरी के बीच में क्या लड़ाई चल रही है, वाइस प्रेसिडेंट के रिसेंटली स्टेटमेंट की वजह से, वो भी डिस्कस करेंगे। बाकी टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर पूरे पेज पर एक ज़बरदस्त आर्टिकल आया है और बहुत लंबा चौड़ा आर्टिकल है, लेकिन सिंपल से शब्दों में आपको बताऊंगा आखिरकार इको सेंसिटिव जोन को लेकर इतना विवाद क्यों चल रहा है, इतना प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है, केरला के अंदर लगातार प्रदर्शन चल रहा है इस फैसले से, इको सेंसिटिव जोन वाले फैसले से। ये सब कुछ भी आपको आज कवर करवाया जाएगा, लेकिन उससे पहले एक मेन एडिटोरियल है, हम उसको कवर करेंगे। तो ये वाला आर्टिकल आज का एडिटोरियल ऑफ द डे है, ठीक है, बिजनेस लाइन अखबार से लिया गया है, ये भी The Hindu का ही है बिजनेस लाइन, ठीक है ना। आपको पता होगा The Hindu का आप जब सब्सक्रिप्शन लेते हो ना तो बिजनेस लाइन वाला भी आता है। तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल है जो कि नेचुरल फार्मिंग के बारे में बात करता है। इस पर्टिकुलर एडिटोरियल को लिखा है पीवीएस सूर्य कुमार जी ने। इन्होंने बहुत अच्छे पॉइंट्स बताए कि नेचुरल फार्मिंग कैसे यहाँ पर एक रेलिवेंट रोल प्ले कर सकती है, इसमें क्या-क्या परेशानियाँ हैं, कैसे हम उन परेशानियों से टैकल कर सकते हैं, वो सारी बातें इन्होंने इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में मेंशन की हैं। चलो इस एडिटोरियल के जितने भी पॉइंट्स हैं वो सब मैं अलग से मेंशन कर चुका हूँ, उसको यहाँ पे डिस्कस करेंगे।
बस स्क्रीन के नीचे देखते हुए चलना, यहाँ पे आपको सारे पॉइंट्स मिल जाएंगे, यहीं पर पूरा एडिटोरियल आपका मैं समाप्त करवा दूंगा। इसकी हेडिंग है revolutionise revolutionising Indian agriculture through natural farming, यानी भारत की जो कृषि वाला एरिया है ना, जो एग्रीकल्चर है, इसके अंदर हम क्रांति ला सकते हैं एक नेचुरल फार्मिंग के माध्यम से। तो नेचुरल फार्मिंग के बारे में राइटर ने बताया है कि नेचुरल फार्मिंग बेसिकली हमारे एग्रीकल्चर में एक ऐसा मेथड है जहां पर हम लोग पूरा का पूरा नेचुरल प्रोसेस का इस्तेमाल करते हैं और उसी के यूज़ से हम लोग क्या करते हैं, फसल का उत्पादन करते हैं। वैसे अभी जो हमारी क्रॉप्स वगैरह उगाई जाती हैं, अभी जो फसल उगाई जाती हैं, उसमें काफ़ी सारे केमिकल्स का यूज़ होता है, है ना, बहुत सारे अलग अलग पेस्टिसाइड्स का यानी कीटनाशक का इस्तेमाल किया जाता है। तो वो सारे केमिकल्स हैं जिससे हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर भी बुरा असर पड़ता है। साथ ही साथ में वो जो मिट्टी है उसका उपजाऊपना ख़त्म होने लगता है। तो हमारे एग्रीकल्चर के ऊपर ये केमिकल्स नेगेटिव इंपैक्ट डाल रहे हैं। इसी का ऑल्टरनेटिव क्या है, नेचुरल फार्मिंग। यानी नेचुरल फार्मिंग एक ऐसा तरीका है जहाँ पे हम लोग कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड का यूज़ नहीं करते हैं। तो बताया जा रहा है बिल्कुल एक नेचुरल प्रोसेस है, यहाँ पर हम कोई सिंथेटिक इनपुट्स का यूज़ नहीं कर रहे हैं, नेचुरल वे में हम लोग फसल के उत्पादन को ही बढ़ा डालते हैं, इसमें बढ़ाकर यहाँ पे हम लोग को फसल मिलती है। इससे कोई भी हमारे पर्यावरण के ऊपर, एनवायरनमेंट के ऊपर कोई नुकसान नहीं पहुँचता है और फार्मर्स को भी ढेर सारे बेनिफिट मिलता है। लेकिन राइटर ने बताया पिछले कुछ समय में नेचुरल फार्मिंग में काफ़ी सारे चैलेंजेस, बहुत सारी परेशानियां इंडिया ने फेस की हैं। जैसे नेचुरल फार्मिंग के मामले में हमें मार्केट जो है काफ़ी लिमिटेड मिलता है, प्रॉपर हमारे पास में नेचुरल इनपुट्स नहीं है, तो काफ़ी प्रॉब्लम्स हम लोग फेस कर रहे हैं। आगे इन प्रॉब्लम्स को थोड़ा डिटेल से राइटर ने एनालाइज किया है। तो एज अ रिजल्ट ये बोला जा रहा है हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि नेचुरल फार्मिंग में जितने भी चैलेंजेस हैं उन चैलेंजेस को हम लोग एक बार अच्छे से एनालाइज करें और एनालाइज करने के बाद में बाद में इसके प्रति एक स्टेप उठाया जाए ताकि हम अच्छे से फूड प्रोडक्शन कर पाएँ और नेचुरली इन चीज़ों को ग्रो कर पाएँ, ठीक है ना। तो हमें यहाँ पर आने वाला जो फ्यूचर जनरेशन है उसको भी काफ़ी बड़ी मदद मिल जाएगी अगर हम नेचुरल फार्मिंग को अभी ही एक बड़ा सक्सेसफुल मेथड बना दें तो, ठीक है। तो ये बात यहाँ पे राइटर ने मेंशन की है। ये तो इन्होंने ओवरव्यू दिया कि हाँ इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में वो क्या क्या डिस्कस करेंगे। तो पहला पॉइंट तो यही आता है कि सर नेचुरल फार्मिंग होती क्या है। नेचुरल फार्मिंग एक ऐसा तरीका है एग्रीकल्चर करने का जहाँ पर मतलब खेती बाड़ी करने का, जहाँ पे हम क्या करते हैं किसी भी केमिकल का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे किसी केमिकल या किसी भी और मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स का यूज़ नहीं किया जाता है और यहाँ पे प्रॉपरली आप कह सकते हो नेचुरल ही तरीका यूज़ किया जाएगा। यहाँ पे हम लोग कोई भी आर्टिफिशियल इनपुट जैसे फर्टिलाइज़र हो गया है ना, कोई खाद हो गया या कोई कीटनाशक हो गया, इसका भी इस्तेमाल नहीं करते हैं। यहाँ पे हम लोग नेचुरल टेक्निक्स के ऊपर यूज़ करते हैं। नेचुरल टेक्निक जैसे हो गई क्रॉप रोटेशन, है ना, बार बार यहाँ पे क्रॉप को चेंज करना, फसल एक बार ये लगा देना, दूसरी ये लगा देना, इस प्रकार से क्रॉप रोटेशन करते हैं। या फिर इंटरक्रॉपिंग, इंटरक्रॉपिंग आपने देखा भी होगा, आप पिक्चर गूगल पर देख सकते हो। इसमें क्या होता है ना कि दो फसलें, दो प्रकार की फसलें एक ही ज़मीन पर लगा दी जाती हैं, है ना। एक रो जैसे कि एक रो यहाँ पे बन गई एक फसल की ए वाली, दूसरी यहाँ पर बी वाली फसल, फिर ए वाली लगा दी, फिर बी वाली लगा दी, इस प्रकार से जो रोज़ बनाई जाती हैं ऐसे यहाँ पर एक ही फील्ड पर दो प्रकार की फसल लगा दी जाती हैं। तो ये इंटरक्रॉपिंग भी की जाती है। तो इसके माध्यम से हम लोग क्या कर पाते हैं कि एक तो नेचुरल फार्मिंग कर पा रहे हैं, दूसरा यहाँ पे हम लोग को थोड़ा सा ज़्यादा फसल मिलता है।
ठीक है, दो, दो थोड़े सी ज़्यादा हम लोग को एक अच्छा क्वालिटी का और एक अच्छी क्वांटिटी में हम लोग को यहाँ पे फसल मिल पाता है, वो बातें इस पर्टिकुलर राइटर ने मेंशन की हैं, ठीक है, नेचुरल फार्मिंग के बारे में। दूसरा, नेचुरल फार्मिंग के जो भी मेथड्स हैं ना वो बेसिकली ट्रेडिशनल नॉलेज के ऊपर बेस्ड हैं, जो पुराने ज़माने की हमारी प्रैक्टिस हुआ करती थी, क्योंकि पहले के समय पर कोई ऐसा पेस्टिसाइड, कीटनाशक या फिर कोई ऐसा केमिकल हुआ नहीं करता था, तो पहले हम लोग यहाँ पर नेचुरल फार्मिंग ही किया करते थे। तो नेचुरल फार्मिंग का जो मेजर गोल है, इसका एक जो मेजर मकसद है वो क्या है, एक हेल्दी और न्यूट्रिशियस फूड को बनाना। क्योंकि जहाँ पर एक तरफ केमिकल का यूज़ हो रहा है, पेस्टिसाइड का यूज़ हो रहा है, तो वहाँ पे जो फूड है ना वो इतना न्यूट्रिशियस नहीं होता, उसके अंदर इतने पोषण नहीं होते हैं। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पे नेचुरली हम उसको ग्रो कर रहे हैं, वहाँ पे कोई भी केमिकल का यूज़ नहीं किया है, तो उसमें अपने आप में काफ़ी ताकत होती है, काफ़ी एनर्जी होती है, बहुत हेल्दी फूड होता है। दूसरा, बहुत सारे पोषण उसके अंदर पाए जाते हैं। तीसरा, उसका एनवायरनमेंट के ऊपर भी कोई इंपैक्ट नहीं पड़ता है। तो ये सारे फ़ायदे नेचुरल फार्मिंग में देखने को मिलते हैं। अब राइटर ने मेंशन किया है कि आखिरकार नेचुरल फार्मिंग का इंपॉर्टेंस क्या है। इंपॉर्टेंस में पहली चीज़ निकल कर आती है फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी। जैसे मैं आपको बता ही चुका हूँ, नेचुरल फार्मिंग क्या करती है, हमारे फूड के अंदर न्यूट्रिशन को काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर देती है। तो कहीं ना कहीं न्यूट्रिशन के साथ साथ इसमें क्या होता है, जब लोगों को एक तरफ आप भर के खाना खा लो, बहुत सारा खाना खा लो और उसमें कोई भी पोषण नहीं है, तो उसका कोई फ़ायदा होगा नहीं। दूसरी तरफ यहाँ पे आप थोड़ा सा खाना खाओ, उसमें पोषण है, उसमें न्यूट्रिशन है, तो कहीं ना कहीं वो आपके बॉडी के अंदर लगेगा, आपके ओवरऑल डेवलपमेंट में मदद करेगा। तो इससे कहीं ना कहीं फूड और न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी मिलती है नेचुरल फार्मिंग के माध्यम से। ये आपको समझ में आया, क्योंकि हम नेचुरल टेक्निक्स पर बिलीव कर रहे हैं तो इससे हेल्दी और न्यूट्रिशियस फूड को हम लोग बनाते हैं और ज़्यादा कोई पैसा लगता भी नहीं है। वरना केमिकल फर्टिलाइजर्स के अंदर ढेर सारा पैसा लगाना पड़ता है, ढेर सारा पैसा खर्च करके वो केमिकल्स और फर्टिलाइजर्स को परचेज़ करो और फिर उसका यूज़ करने के बाद में हम सोचते हैं कि फसल ज़्यादा मिलेगा। फसल चलो ज़्यादा मिल भी गया लेकिन उसका इतना न्यूट्रिशन वैल्यू नहीं होता है जितना नेचुरल फार्मिंग में हमें न्यूट्रिशन वैल्यू मिलता है। तो पहला इंपॉर्टेंस तो आपको ये क्लियर हो गया। दूसरा इंपॉर्टेंस यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया है वो है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। नेचुरल फार्मिंग एक सस्टेनेबल तरीका है, एक आप कह सकते हो कि जैसे हम बोलते हैं टिकाऊ तरीका है। इससे हम लोग एग्रीकल्चर को आगे बड़े लेवल पर लेकर जा सकते हैं, इससे हम अपने नेचुरल रिसोर्सेज को बचा सकते हैं। क्योंकि दूसरी तरफ हम केमिकल्स वगैरह का इस्तेमाल करें तो इससे हमारी सॉइल जो मिट्टी है वो बेसिकली कहीं ना कहीं ख़राब होती जा रही है, उसका उपजाऊपना खत्म होता जा रहा है, काफ़ी सारा ग्रीन हाउस गैस एमिशन हो रहा है, पोल्यूशन जैसी चीज़ें यहाँ पर हो रही हैं, तो वो चीज़ें यहाँ पे नहीं होंगी। तो जितने भी नेचुरल रिसोर्सेज हैं हमारे, हम यहाँ पे उनको बचा ही रहे होंगे, उनको और ज़्यादा इंप्रूव कर रहे होंगे नेचुरल फार्मिंग के माध्यम से। ये इसका दूसरा इंपॉर्टेंस देखने को मिल जाता है। तीसरा इंपॉर्टेंस क्या है, इसके इकोनॉमिक बेनिफिट्स भी काफ़ी सारे हैं, क्योंकि नेचुरल फार्मिंग के अंदर में आप ज़्यादा पैसा खर्चते नहीं हो, है ना, ज़्यादा पैसा यहाँ पर खर्चता नहीं जाता है, इसमें काफ़ी सारा जो सेविंग है वो हो जाता है। बाकी अगर हम लोग जो कन्वेंशनल फार्मिंग करते हैं यानी नॉर्मल फार्मिंग करते हैं, वहाँ पर जब हम लोग केमिकल्स वगैरह को परचेज़ करते हैं तो ढेर सारा पैसा भी खर्चना पड़ता है, ठीक है, तो वो थोड़ा सा इकोनॉमिक इकोनॉमिकली आप कह सकते हो भारी पड़ जाता है, बट नेचुरल फार्मिंग थोड़ा सा बेनिफिशियल हो जाता है, है ना। यहाँ पे कॉस्ट रिडक्शन, रिस्क भी कम है, कॉस्ट भी कम है और इनकम्स भी यहाँ पर अच्छी खासी बढ़ जाती है, ऐसी बात बताई जा रही है नेचुरल फार्मिंग के इंपॉर्टेंस को लेकर।
दूसरी चीज़ यहाँ पे राइटर ने मेंशन की है कि चलो हमने इंपॉर्टेंस तो डिस्कस कर ली है, लेकिन पिछले कुछ समय में नेचुरल फार्मिंग ने ढेर सारी प्रॉब्लम्स को भी फेस किया है। क्या क्या प्रॉब्लम्स, क्या क्या इश्यूज़ हैं जो कि नेचुरल फार्मिंग ने फेस किए हैं। पहला इशू है वेदर और क्लाइमेट। नेचुरल फार्मिंग के जितने भी मेथड्स हैं ना, ये काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल देखने को मिलेंगे टू द वेदर. यानी अगर मान लो कोई क्लाइमेट चेंज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज यानी कि जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है, सूखा पड़ रहा है कई सारे एरिया में, तो इसका असर नेचुरल फार्मिंग के ऊपर ज़्यादा पड़ेगा। क्योंकि बाकी जो नॉर्मल फार्मिंग हो रही है वहाँ पर हम लोग पेस्टिसाइड केमिकल का यूज़ करके काफ़ी सारी चीज़ों को इंप्रूव कर सकते हैं, बट उससे हम लोग मतलब केमिकल्स का यूज़ करके ग्रोथ बढ़ा ग्रोथ वगैरह बढ़ा सकते हैं, लेकिन नेचुरल फार्मिंग में ऐसा नहीं हो सकता। अगर क्लाइमेट चेंज हो रहा है, वेदर वगैरह काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, हमारी फसल के लिए सूटेबल वेदर नहीं है, तो इससे हमारे कहीं ना कहीं फसल के ऊपर एक बहुत बुरा इंपैक्ट पड़ता है और फार्मर के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकता है। और सबसे बड़ी दिक्कत यह भी है कि हम लोग अपने क्लाइमेट को, अपने मौसम को कभी भी प्रेडिक्ट नहीं कर पाते, कभी भी कुछ भी हो सकता है, जिसकी वजह से नेचुरल फार्मिंग कहीं ना कहीं खतरे में आ जाती है। दूसरा यहाँ पे जो इसमें चैलेंज है वो है पेस्ट और डिसीज़। कभी-कभी नेचुरल फार्मिंग में भी कीड़े लग जाते हैं, कीड़े लग गए या किसी यहाँ पर फसल को बीमारी लग गई है जिसकी वजह से वो बीमारी काफ़ी ज़्यादा फैल चुकी है, तो इससे नेचुरल फार्मर्स को बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। इनफैक्ट यहाँ पे बहुत ज़्यादा कठिन है अभी भी, अगर नेचुरल फार्मिंग में कीड़े वगैरह लग जाएँ या कोई बीमारी फैल जाए ना, तो उसको कंट्रोल कर पाना अभी भी बहुत मुश्किल है। कन्वेंशनल फार्मिंग में तो हम लोग पेस्टिसाइड का इस्तेमाल कर लेंगे जिससे कीड़े मर जाएंगे, है ना, लेकिन यहाँ पे हम लोग किसी चीज़ का यूज़ नहीं कर सकते, तो इन प्रॉब्लम्स को टैकल करना अभी भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है और इसकी वजह से नेचुरल फार्मिंग हमारे फार्मर्स के लिए थोड़ी सी रिस्की भी बन जाती है। ठीक है, ये बात आपको क्लियर हो गई। चलो आगे आते हैं उसके बाद में। देन उसके बाद ये बोलता है लिमिटेड रिसोर्सेज और टाइम कंस्ट्रेंट, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मतलब नेचुरल फार्मिंग के अंदर ज़्यादातर आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेबर चाहिए होती है, ज़्यादा लेबर चाहिए होती है, दूसरे रिसोर्सेज यहाँ पर चाहिए होते हैं, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। बाकी जो कन्वेंशनल फार्मिंग मेथड होता है वहाँ पर ज़्यादा लेबर नहीं चाहिए होती, लेकिन नेचुरल फार्मिंग में ज़्यादा चाहिए होती है। फिर नेचुरल फार्मिंग में आपको थोड़ा सा ज़्यादा टाइम देना होता है, ज़्यादा एफर्ट लगते हैं, आपको क्रॉप रोटेशन करनी होती है या इंटर क्रॉपिंग करोगे तो एक जगह एक फसल, दूसरी दो, एक, एक ज़मीन पर दो दो फसल लगाना इतनी आसान बात नहीं हो पाती है, दोनों को मैनेज करना इतनी आसान बात नहीं हो पाती है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर नेचुरल फार्मिंग के अंदर लोगों का टाइम भी ज़्यादा जाता है और एफर्ट भी ज़्यादा जाते हैं as compare to the conventional farming, ये बात बताई गई। तो ये यहाँ पर आपने डिस्कस किया चैलेंजेस के बारे में। अब इसमें कुछ और चैलेंजेस ही बताए गए। सबसे पहला लैक ऑफ एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन। आप देखोगे ना, एक दिक्कत है हमारे भारत में एग्रीकल्चर सिस्टम के अंदर में, ज़्यादातर जो किसान उगा रहे हैं ना वो यहाँ पर ज़्यादातर आप देखोगे चावल, गेहूँ, यही चीज़ों का उगाया जाता है ज़्यादातर। हमारे यहाँ पे क्रॉप का डाइवर्सिफिकेशन ज़्यादा नहीं है। क्रॉप का डाइवर्सिफिकेशन मतलब अलग अलग प्रकार की, देखो फसलें बहुत प्रकार की होती हैं, वो ज़्यादा उगाई नहीं जाती, हम थोड़ी बहुत फसलों के बारे में जानते हैं, उन्हीं का ज़्यादातर ग्रोथ किया जाता है। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि उन फसलों के ऊपर एमएसपी मिलता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस। सरकार क्या करती है, एमएसपी देती है कुछ ही फसलों के ऊपर, और वही फसलों को सरकार, फार्मर्स, हमारे किसान भाई ज़्यादा उगाते हैं, क्योंकि उनको एक सपोर्ट मिल जाता है, सीधी बात है, उनको एक सिक्योरिटी मिल जाती है।
कि हमारा इतना नुकसान होगा नहीं, अगर कहीं पर नहीं बिका तो सरकार से, सरकार तो इतना पैसा हमें मिनिमम इतना पैसा देगी ही, तो हमें कोई लॉस होगा नहीं। तो अपने यहाँ पर मामला सिक्योर करके फार्मर्स जो है ना उन्हीं फसलों को ज़्यादा उगाते हैं जिस पर एमएसपी मिल रही है। तो इससे हम बाकी, बाकी जो क्रॉप्स हो गई जिस पर एमएसपी नहीं मिल रही है ना उसको नहीं उगा पा रहे हैं, तो क्रॉप का डाइवर्सिफिकेशन नहीं हो पा रहा है, अलग अलग फसलें हम नहीं उगा पा रहे हैं, ठीक है। तो ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चैलेंज यहाँ पे देखने को मिलता है हमारे एग्रीकल्चर सिस्टम में। अब राइटर ने मेंशन किया कि जब इतनी सारी प्रॉब्लम्स हैं ही तो हम क्या कर सकते हैं, क्या वे फॉरवर्ड हो सकता है, क्या सोल्यूशन इसका हो सकता है। सबसे पहला सोल्यूशन है फार्मर ट्रेनिंग सेंटर। एक तरीका है हम जिससे नेचुरल फार्मिंग को आगे प्रमोट कर सकते हैं भारत में, वो यह है कि हम प्रॉपरली अपने फार्मर्स को एजुकेशन दें और एक ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाएं रिगार्डिंग नेचुरल फार्मिंग, उसके बेनिफिट्स के बारे में समझाएं, उसकी टेक्निक्स को समझाएं, है ना, उसको कैसे अप्रोच किया जाएगा वो समझाएं। तो इससे कहीं ना कहीं यहाँ पे जो फार्मर्स हैं वो नेचुरल फार्मिंग को थोड़ा सा इंकरेज करेंगे और जब इसको अपनाने लगेंगे तो कई सारी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशंस अपने आप मिलने लगेंगे। दूसरा यहाँ पे वे फॉरवर्ड है वो है इंसेंटिवाइ-, सॉरी, इंसेंटिवाइजिंग नेचुरल फार्मिंग। अब होता यहाँ पर यह है कि जो सरकार है ना वो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है हमारे नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करने में। कैसे? वो फाइनेंशियल इंसेंटिव्स प्रोवाइड करवा सकती है, है ना, कुछ सब्सिडी दे सकती है फार्मर्स को। अगर जो जो फार्मर नेचुरल फार्मिंग कर रहे हैं उनकी थोड़ी मदद करे, उनको सब्सिडी दे, उनको कुछ अलग से ग्रांट प्रोवाइड करवाए। तो इससे यहाँ पर क्या होगा, इससे यहाँ पे नेचुरल फार्मिंग को एक बढ़ावा मिलेगा। जो फार्मर्स है वो ज़्यादातर इसके अंदर इन्वॉल्व होना स्टार्ट होंगे क्योंकि उनको सरकार एक सपोर्ट कर रही होगी, ठीक है। तो आई होप आपको ये बात क्लियर हो गई। तीसरा यहाँ पे बोला जा रहा है linking natural farming with C S R. C S R आप समझ रहे हो ना, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि जो हमारी कंपनीज होती हैं, जो प्राइवेट कंपनीज भी है ना, उनको भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करना चाहिए। जो प्राइवेट सेक्टर है वो भी हमारे नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट कर सकती है, है ना। जो कैसे प्रमोट करेगी, जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रोग्राम्स हैं, सी एस आर प्रोग्राम्स हम चला सकते हैं। यहाँ पे कॉर्पोरेट जो हैं, जितने भी प्राइवेट सेक्टर्स कंपनीज हैं, वो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकती हैं। काफ़ी सारा जो पैसा है, अपना जो प्रॉफिट है, उसमें से कुछ अमाउंट निकाल कर नेचुरल फार्मिंग प्रोजेक्ट्स के अंदर इन्वेस्ट कर सकती हैं, है ना। नेचुरल फार्मिंग ऑर्गेनाइजेशन के साथ में पार्टनरशिप कर सकती हैं, उनको बढ़ावा दे सकती हैं। तो ये काम भी किया जा सकता है। देन उसके बाद में एक और वे फॉरवर्ड बताया गया है, वो है one district one natural product मेला। आपको पता होगा one district one natural product क्या है, पहले भी हमने इसके बारे में चर्चा की है। देखो हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर ना, हमारे भारत में जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, हर एक डिस्ट्रिक्ट में अपने आप में कुछ खास बात है, वहाँ पे कुछ ना कुछ फेमस है। तो हम लोग one district one natural product मेला को बना सकते हैं। एक ऐसा मेला लगाया जा सकता है जहाँ पर अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स की जो ताकत है, जो उनका नेचुरल प्रोडक्ट है, उसको यहाँ पे शोकेस किया जा सकता है। इससे उस पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट का जो बेसिकली वो जो प्रोडक्ट है वो काफ़ी ज़्यादा प्रमोट होगा, उसकी जो डिमांड वगैरह वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आएगी। और इसमें हम लोग नेचुरल फार्मिंग को थोड़ा ज़्यादा प्रमोट कर सकते हैं। नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करेंगे, लोग यहाँ पर उसी चीज़ की डिमांड करेंगे और फिर बेसिकली उसी चीज़ का सप्लाई यानी उसका प्रोडक्शन वगैरह भी किया जाएगा। फिर राइटर ने आखिरी पॉइंट मेंशन किया रिसर्च और डेवलपमेंट के बारे में। देखो एट द लास्ट एक काम ज़रूरी है, वो है आपको रिसर्च और डेवलपमेंट में पैसा खर्चना। इंडिया में रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर ज़्यादा पैसा नहीं खर्चा जाता है। जब तक आप यहाँ पे पैसा नहीं खर्चोगे तब तक वो पर्टिकुलर सेक्टर ग्रो नहीं करेगा। तो वहाँ पे आपको थोड़ा ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना होगा नेचुरल फार्मिंग टेक्निक्स को इम्प्रूव करने के लिए, उसको कैसे इफेक्टिव बना सकते हैं, इनके ऊपर थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्च करना होगा, तब जाके काम थोड़ा हो पाएगा। आई होप आपको क्लैरिटी मिल चुकी है। काफ़ी इंटरेस्टिंग आर्टिकल था, बहुत सारे मतलब सब कुछ रेलिवेंट था, इस वजह से यहाँ पर थोड़ा इस आर्टिकल के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया है। बाकी सरकार अपना काम कर ही रही है। सरकार एग्रीकल्चर को प्रमोट करने के लिए ढेर सारे इनिशिएटिव्स को चला रही है। अब इनिशिएटिव्स जैसे कि आप देखोगे, रिसेंट इनिशिएटिव में बात करें तो mission organic value chain development हो गया, ये north east north eastern region के लिए है। फिर national mission on sustainable agriculture हो गया, परंपरागत कृषि विकास योजना हो गया, सब मिशन ऑन एग्रो फॉरेस्ट्री हो गया, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना हो गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स है जो कि सरकार के थ्रू चलाए जा रहे हैं हमारी फार्मिंग को और ज़्यादा प्रमोट करने के लिए। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गया ना? चलो आते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है, बात करता है conflict behind eco sensitive zone. Eco sensitive zone को लेकर चल रहा है बहुत ज़्यादा विवाद। केरला और कई सारे राज्यों में लगातार लोग सड़कों पर उतर चुके हैं जो कि प्रोटेस्ट कर रहे हैं, इसके खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। चलो जी समझते हैं आखिरकार हुआ क्या है, क्या होता है इको सेंसिटिव जोन। देखो कॉन्टेक्स्ट क्या मैं आपको समझाता हूँ। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आता है पिछले साल, साल 2022 में जून के समय में वो जजमेंट आता है। सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया कि जो हर एक प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है या नेशनल पार्क है, हमारे देश में कई सारे प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, नेशनल पार्क हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, इसके आसपास का जो एरिया होगा ना उसमें मिनिमम, मिनिमम वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, मिनिमम एक किलोमीटर का इको सेंसिटिव जोन एरिया तो होना चाहिए। ये बात यहाँ पर बोली जा रही थी। और अब देखोगे कई सारे जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं वो आपको केरला में देखने को मिलेंगी, नेशनल पार्क्स केरला में देखने को मिलेंगे। हमारे पूरे देश भर में कई सारे natural parks, national parks, wild life sanctuaries वगैरह सब कुछ नज़र आती हैं। तो इन्होंने बोला इसके आसपास का जो एरिया है सर उसको आप लोग कम से कम, कम से कम जो एक किलोमीटर का एरिया है ना वो इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दो। अच्छा, इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करके होगा क्या, मैं आपको समझाता हूँ। पहले हम लोग वही समझेंगे कि आखिरकार इको सेंसिटिव जोन्स होते क्या हैं। देखो इको सेंसिटिव जोन की अगर मैं डेफिनेशन के बारे में मेंशन करूँ तो national wild life action plan, जो हमारी मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट का ही बेसिकली ये प्लान है, इन्होंने ये बोला था कि जितनी भी राज्य सरकारें हैं उन राज्य सरकारों को क्या करना होगा, उनके एरिया में, उनके राज्य में जितने भी नेशनल पार्क्स हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ हैं, इको फ्रेगाइल जोन है, वहाँ पर उनको उसके आसपास का एटलीस्ट मतलब एक मोटा मोटा अगर हम अंदाज़ा बोलें, एक मोटा मोटा अनुमान लगाएं तो एटलीस्ट कम से कम 10 किलोमीटर तक का जो एरिया है ना वो इको सेंसिटिव जोन उन्हें डिक्लेयर करना होगा।
अब आप सोच रहे होंगे सर आप इतनी देर से इको सेंसिटिव जोन बोल रहे हो, ये एरिया हुआ कौन सा? इसको हम ट्रांजिशन जोन भी बोलते हैं। मान लो यहाँ पे अंदर ये है एक नेचुरल पार्क जिसमें कई सारे जानवर वगैरह पाए जाते हैं, ठीक है, और बाहर यहाँ पे क्या है कि इधर इस प्रकार से सेटलमेंट है। सेटलमेंट मतलब यहाँ पर सारे के सारे जो लोग हैं वो रह रहे हैं, इधर सारे की सारी बस्तियाँ बसी पड़ी हैं इस नेशनल पार्क के चारों तरफ, ठीक है ना, पॉपुलेशन ही पॉपुलेशन चारों तरफ देखने को मिलती है, ठीक है। अब क्या होगा, इन पॉपुलेशन और नेचुरल पार्क के बीच में हमें एक गैप बनाना होगा ताकि इस नेचुरल पार्क को प्रोटेक्शन दे सकें, यहाँ पे जो जानवर हैं उनकी सुरक्षा कर सकें। तो उसके लिए क्या कर देंगे, बीच में एक ट्रांजिशन जोन बना देंगे, यानी कि बफर जोन। यही क्या कहलाएगा, इको सेंसिटिव जोन कहलाएगा। ये हमने क्या कर दिया, इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया। इसमें क्या होगा, जो ह्यूमन की एक्टिविटीज़ होंगी ना ये बहुत कम होंगी, बहुत कम, कुछ ही एक्टिविटीज़ यहाँ पे अलाउ की जाती हैं, बाकी सब कुछ बैन कर दिया जाता है, आप कुछ नया कंस्ट्रक्शन वगैरह यहाँ पे नहीं कर सकते हो। लेकिन पता है प्रॉब्लम क्या आती है, इसको मैंने ड्रॉ इसलिए भी किया है ताकि आपको और अच्छे से समझा सकूँ। कुछ लोग ना इसके अंदर भी रह रहे होते हैं, कुछ लोग यहाँ पर मैंने बता बताया बाहर रह रहे होते हैं, कुछ लोग यहाँ पर अंदर भी रह रहे होते हैं। उन लोगों को बहुत परेशानी होने लगेगी, ठीक है। उनका यहाँ पे जो जीवन है वो उसी एरिया के ऊपर डिपेंडेंट है, उस एरिया से सारा का सारा काम चल रहा है। उस जंगल में रहने वाले कई सारे फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं, है ना। अब जैसे ही इसको इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया जाएगा ना, इन सब लोगों की जितने भी राइट्स, जितने भी हक है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाने हैं। अभी तक जो काम कर रहे थे, जो जंगल से प्रोड्यूस हो रहा था उसी को बेच बाच कर अपना कमा रहे थे, खा रहे थे, अब बताओ वो सब यहाँ पे क्या करेंगे। वो प्रॉब्लम्स यहाँ पर नज़र आने लगती है। तो इको सेंसिटिव जोन क्या है आपने समझ लिया। तो एक मोटा मोटा बात करें तो लगभग जो भी हमारा नेशनल पार्क है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसके आसपास का 10 किलोमीटर का एरिया जो है ना वो इको सेंसिटिव जोन के अंदर आना चाहिए, वो बात बताई गई है। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में ये बोल दिया था कि एटलीस्ट मिनिमम कम से कम एक किलोमीटर का एरिया सभी लोगों को, सभी राज्यों को अपने यहाँ पर इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करना ही करना होगा, ये बात बोली गई थी। तो केरला ने भी यहाँ पर ऐसा करना था, सभी राज्यों को ऐसा करना था। तो वहाँ पे ना बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट होने लगा। वो प्रोटेस्ट क्यों हुआ आगे मैं आपको बताऊँगा। अच्छा एक चीज़ और है, इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करने का पर्पज़ क्या है, इसके पीछे का मकसद क्या है? मकसद यहाँ पर यह है कि उस एरिया को हम थोड़ा सा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाते हैं और उसके अंदर आने वाला नेचुरल पार्क या वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को भी हम लोग उसको भी सुरक्षा दे पाते हैं। आप सुरक्षा कैसे दे पाएंगे? तो यहाँ पे जैसे ही हमने उस एरिया को इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया, वहाँ पे एक्टिविटीज़ कम हो जाएंगी, एक्टिविटीज़ को प्रोहिबिट किया जाएगा। जैसे कि आप वहाँ पे माइनिंग नहीं कर सकते, है ना, उसके बाद में कुछ इंडस्ट्री वगैरह नहीं लगा सकते जिससे पोल्यूशन वगैरह हो रहा हो, कोई हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट नहीं यूज़ कर सकते, वहाँ की लकड़ी नहीं काट के यूज़ कर सकते, तो ये सारा काम रुक जाएगा। टूरिज्म एक्टिविटीज़ रोक दी जाएंगी। हॉट एयर बलून आपने देखा होगा, कभी कभी नेशनल पार्क के ऊपर से बलून उड़ाए जाते हैं, लोग उसमें बैठकर घूम कर देखते हैं, वो सब आप नहीं कर सकते। जो वेस्ट वगैरह है वो सब नहीं जनरेट कर सकते। तो ये कहीं ना कहीं प्रोहिबिटेड एक्टिविटीज़ हैं, इनके ऊपर रोक लगा दी जाती है पूरी तरह से इको सेंसिटिव जोन में।
दूसरी कुछ एक्टिविटीज़ होती हैं वो रेगुलेटेड होती हैं, यानी यहाँ पर इसको थोड़ा बहुत अलाउ किया जाएगा, थोड़ा बहुत नहीं किया जाएगा। जैसे पेड़ों की कटाई थोड़ी बहुत अलाउ की जा सकती है, इसको रेगुलेट किया जाएगा, एक परमिशन वगैरह यहाँ पर चाहिए होगी अगर ये करना है तो। या फिर होटल्स या रिजॉर्ट बनाना हुआ, या वहाँ के वाटर का कमर्शियल यूज़ करना हुआ, इलेक्ट्रिक केबल्स बिछानी हुई, तो यहाँ पर ये थोड़ी सी रेगुलेटेड एक्टिविटीज़ हैं। फिर एक एक्टिविटीज़ आती है वो है परमिटेड एक्टिविटीज़। परमिटेड मतलब ये चीज़ें यहाँ पर प्रॉपरली अलाउ हैं, ये करना चाहते हो तो ये कर सकते हो। क्या क्या अलाउ है? हॉर्टिकल्चर प्रैक्टिसेस, यानी जो एग्रीकल्चर है, खेती बाड़ी, प्लस यहाँ पर रेन हार्वेस्टिंग यानी कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग, जो बारिश का पानी है उसका यहाँ पे प्रॉपरली यूज़ करना, ऑर्गेनिक फार्मिंग हो गई है ना, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज को यूज़ करना, ग्रीन टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना, ये सारी एक्टिविटीज़ अलाउ की गई हैं। इन सब के लिए परमिशन ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आप यहाँ पे इनको कर सकते हो। लेकिन इसके अलावा क्या क्या रोका गया वो मैंने आपको बता दिया, क्या क्या रेगुलेटेड एक्टिविटीज़ हैं वो आपको पता चल चुका है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर इको सेंसिटिव जोन के अंदर की जाती हैं। अब क्वेश्चन यह है कि सर इसका असर क्या पड़ेगा, इसका इंपॉर्टेंस क्या है, महत्व क्या है इसका? तो पहला इंपॉर्टेंस यही है कि इससे हम लोग क्या कर सकेंगे, जो भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ लगातार बढ़ रही हैं जंगल वाले एरिया में, इसको कम कर सकेंगे। दूसरी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ को रोक सकेंगे। अर्बनाइजेशन, जैसे जैसे शहरीकरण बढ़ रहा है, लोग बसते हुए जा रहे हैं, तो नेशनल पार्क के अभी तो किनारे किनारे बसे हुए हैं, वो धीरे धीरे यहाँ पर अंदर तक पूरी तरह से बस जाएंगे, जिससे नेचुरल हैबिटेट को, जानवरों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचने वाला है। तो कहीं ना कहीं हम इस चीज़ को रोक पाएंगे। तीसरा, हम इन सीटू कंजर्वेशन कर पाएंगे। इन सीटू कंजर्वेशन का मतलब यहाँ पर यह है कि उस पर्टिकुलर एरिया में जो जानवर रह रहे हैं वो अपने नेचुरल हैबिटेट के अंदर पाए जा रहे हैं, तो वहीं पर उनको एक प्रोटेक्शन दे सकेंगे। जैसे काजीरंगा नेशनल पार्क में वन हॉर्न राइनो पाए जाते हैं, तो उनको हम वहीं पर एक प्रोटेक्शन दे पाएंगे, उनको हम एक, उनकी सुरक्षा कर पाएंगे। ठीक है, तो ये बात बताई गई है। दूसरा, जो एनिमल और मैन कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, इसको रोक पाएंगे, क्योंकि यहाँ पर एनिमल का कॉन्टैक्ट जानवरों से हो ही नहीं पाएगा। हमने इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर दिया, अब यहाँ पे इंसान का इतना रोल वहाँ पे रहेगा नहीं, तो इससे जो इंसान और जानवर के बीच में संघर्ष देखने को मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा। फॉरेस्ट की कटाई काफ़ी कम हो जाएगी, हम लोग फॉरेस्ट को बचा पाएंगे। ये बेसिकली इको सेंसिटिव जोन के अंदर किया जाता है। बात क्लियर हो गई, इतना आपको समझ में आ गया। अब आप सोचोगे सर प्रोटेस्ट क्यों चल रहा है, यानी कि लोग प्रदर्शन क्यों कर रहे हैं, ये तो सही बात है, अच्छी बात है। अब मैं आपको बताता हूँ प्रदर्शन लोग यहाँ पे आखिरकार क्यों कर रहे हैं। यहाँ पे ये बोला गया, जैसे केरला में कई सारे एरियाज़ हैं, मान लो एक ने, एक नेशनल पार्क है कि या कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, उसके आसपास लोग रह रहे थे, उसमें बोला गया इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर कर लो, ठीक है ना। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कम से कम एक किलोमीटर का, मिनिमम एक किलोमीटर का इको सेंसिटिव जोन तो होना चाहिए। अब वो इको सेंसिटिव जोन डिक्लेयर करने से मना कर रही है केरला की सरकार। रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि वहाँ पे लोग रह रहे हैं और लोग जो जंगलों में रह रहे हैं ना, उनके पास में फॉरेस्ट राइट एक्ट्स देखने को मिलता है। फॉरेस्ट राइट्स होते हैं जंगल वाले जो सारे अधिकार है वो उनको दिए जाते हैं, ठीक है। अब क्या हो रहा है कि उनके राइट्स का हनन हो रहा है और वो लोग कहाँ जाएंगे?
वो लोग आज के समय पर कहाँ जाएंगे उस एरिया से हटकर, ठीक है। वही लोग पहले यहाँ पे जितना भी फॉरेस्ट में से जो भी मिल रहा था, जंगल से जो भी प्रोड्यूस हो रहा था, उसी को बेच बाच के उसका यूज़ करके अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे। अब वहाँ पे वो लोग क्या करेंगे? तो इस चक्कर में लोग प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं। दूसरा, सरकार भी, जैसे केरला की सरकार भी इस चीज़ को सपोर्ट नहीं कर रही है। रीज़न यहाँ पर क्या है ना कि केरला में काफ़ी सारे लोग natural park, wild life sanctuaries के आसपास रहते हैं, उनको पीछे हटा दिया जाएगा ना तो इससे लोग नाराज़ भी हो जाएंगे, डायरेक्ट सरकार के ऊपर इंपैक्ट पड़ेगा, नेक्स्ट इलेक्शन में उसका पता चल जाएगा। तो वो चीज़ें नज़र आ रही हैं। मैं केवल केरला की बात नहीं कर रहा हूँ, कई सारे स्टेट में यहाँ पर ये चीज़ें देखने को मिली हैं, ठीक है ना। तो ये बात यहाँ पे ध्यान में रखना। थिरुवनंतपुरम में, वही केरला के अंदर है, वहाँ पर आप देखोगे पिछले साल इस प्रकार से प्रोटेस्ट वगैरह काफ़ी ज़्यादा चला था इको सेंसिटिव जोन को लेकर कि भैया इको सेंसिटिव जोन जैसी चीज़ें लागू ना की जाएँ, इससे लोगों के जो अधिकार हैं वो छीने जा रहे हैं जो आज के समय पर जंगल के अंदर लोग फैले हुए हैं, ठीक है। बाकी आप देखोगे कई सारे हिस्सों में जो इको सेंसिटिव जोन है, जैसे 10 राज्य आपको देखने को मिलेंगे, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, राजस्थान, तेलंगाना। यह जो 10 राज्य आपको देखने को मिल रहे हैं ना, यहाँ पर अच्छे खासे लोग जंगलों में रहते हैं और उनके पास में जो फॉरेस्ट ड्वेलर्स हैं ना, उनके पास में अपने प्रॉपरली राइट्स हैं, प्रॉपरली अधिकार हैं। तो बेसिकली वो शेड्यूल्ड ट्राइब्स भी हैं, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे उनकी प्रोटेक्शन के ऊपर ध्यान देना होगा, उनके राइट्स जो हैं, उनके हक जो हैं, उनके ऊपर हमें ध्यान देना होगा। वो बात इस पर्टिकुलर Editorial के अंदर बोली जा रही है। तो प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है मैंने आपको बता दिया। प्रोटेस्ट के अंदर अब देखो लोग रह रहे हैं तो सारी एक्टिविटीज़ रोक दी जाएंगी, आप कुछ ऐसा कर नहीं पाओगे वहाँ पर, तो इससे यहाँ पे लोगों को कोई ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है भी नहीं, जिसके चक्कर में केरला के अंदर सबसे ज़्यादा प्रोटेस्ट आज के समय पर छिड़ा पड़ा है। बात क्लियर हो गई। तो जो भी रेलिवेंट पॉइंट्स मैंने आपको बताए, एक्स्ट्रा पॉइंट्स दिए हैं, वो सब अपने नोट्स में इंक्लूड कर लेना। वो एक्स्ट्रा पॉइंट्स आपको पीडीएफ से मिल जाएंगे। पीडीएफ जब आप डाउनलोड करोगे ना तो उसके साथ साथ एक ऐप डाउनलोड कर लेना जिसका नाम है एडोब एक्रोबैट ऐप, ठीक है ना। उस ऐप से ही आपको वो सारी चीज़ें मिल जाएंगी। जैसे उस ऐप में आप इस पीडीएफ को ओपन करोगे, आपको सारी की सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो आराम से वहाँ पर मिल जानी है, ठीक है। चलो आगे आते हैं उसके बाद नेक्स्ट Editorial पर। अगला जो Editorial है ना वो आपको दो आर्टिकल देखने को मिलेंगे, दोनों को कंबाइन करके डिस्कस करूंगा। दोनों के दोनों बिल्कुल सिमिलर टॉपिक को कवर कर रहे हैं, एक ही टॉपिक के बारे में चर्चा की गई है दोनों Editorial के अंदर। देखो इस Editorial को समझने से पहले आपको कुछ और बैकग्राउंड चीज़ें समझनी होगी। वो बैकग्राउंड चीज़ें पहले मैं आपको बताऊंगा, उसके बाद ही आप कुछ समझ पाओगे इस आर्टिकल में। पहला पॉइंट, देखो ये बात तो मैं आपको इतनी बार बता चुका हूँ कि रट चुका होगा जो कि रेगुलर व्यूअर है। अगर आपसे पूछा जाए कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हम लोग कैसे अपॉइंट करते हैं, उनके जजेस को कैसे अपॉइंट या ट्रांसफ़र किया जाता है, तो आप क्या बताओगे? हाँ पता है हमें, सुप्रीम कोर्ट के जजेस को अपॉइंट या ट्रांसफ़र किया जाता है एक सिस्टम के माध्यम से जिसको हम लोग बोलते हैं कॉलेजियम सिस्टम। क्या बोलते हैं? कॉलेजियम सिस्टम, ठीक है।
अब सर इसमें होता क्या है कि ये जो सिस्टम है ना, इस सिस्टम के अंदर टोटल पाँच जजेस होते हैं। इन पाँच जजेस में एक तो हो जाते हैं हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और बाकी जो चार जजेस होते हैं वो भी यहाँ पे हमारे सुप्रीम कोर्ट के ही सीनियर मोस्ट जजेस होते हैं। तो यानी कि पाँच के पाँच जो जजेस इस सिस्टम के अंदर हैं वो सुप्रीम कोर्ट से ही बिलोंग कर रहे हैं, ठीक है। और यही जजेस मिलकर क्या करते हैं, बाकी सारे जजेस का अपॉइंटमेंट या फिर उनका ट्रांसफ़र देखने का काम करते हैं, ठीक है। तो अब जहाँ पे यहाँ पे जब यही जजेस का ही सबसे बड़ा रोल है तो पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे नेपोटिज्म जैसी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं, फेवरेटिज्म जैसी चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। यानी कि जो ये पाँच के पाँच जजेस हैं ये अपने ही पसंदीदा लोगों को आगे बढ़ाते रहें, उन्हीं का यहाँ उन्हीं को जजेस बनाते रहें, उन्हीं को एज अ जज अपॉइंट करते रहें, उन्हीं का ट्रांसफ़र करते रहें, अपने जो फेवरेट लोग हैं उन्हीं के आगे ग्रोथ के ऊपर काम करते रहें, बाकी जो और भी काबिलियत जो जिनके अंदर काफ़ी सारी काबिलियत है ऐसे लोग हैं वो आगे ना बढ़ पाएँ इस चक्कर में। ऐसी जो प्रॉब्लम है ना, ऐसी जो चिंता है वो यहाँ पे सरकार ने व्यक्त की थी साल 2015 में। सरकार ने ऐसी चिंताएं व्यक्त की थी साल 2015 में। कहोगे ठीक है, चिंता व्यक्त करने के बाद में क्या किया सरकार ने, ये बोला कि ये जो कॉलेजियम सिस्टम है ना ये होना ही नहीं चाहिए, कॉलेजियम सिस्टम खत्म हो जाना चाहिए। तो आप कहोगे कैसे ख़त्म कर दें, क्योंकि कॉलेजियम सिस्टम खत्म कर देंगे तो फिर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस वगैरह का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, आज के समय पर यही अपॉइंटमेंट कर रहे हैं। सरकार का कहना यह था कि हम एक नया ग्रुप लेकर आएंगे, एक नई बॉडी बनाएंगे जिसको हम लोग बोलेंगे एन जे ए सी, ठीक है ना। एक नया नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन हमारे पा, हमारे पास में आ जाएगा। क्या है? नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन। ये बात आपको आर्टिकल अभी दिख रही होगी। तो सुप्रीम सॉरी केंद्र सरकार ने बोला कि हमारे पास में ये बॉडी होगी। तो कहोगे कि बात तो एक ही है, यहाँ पे भी कॉलेजियम सिस्टम है, यहाँ पर एन जे ए सी है। नहीं, बात एक नहीं है, एक डिफरेंस है। पता डिफरेंस क्या है? इस सिस्टम के अंदर केवल और केवल पांच जजेस हैं जिसमें से सुप्रीम कोर्ट के ही सारे वो लोग हैं। दूसरी तरफ जो ये एन जे ए सी लाने का प्रस्ताव रखा गया था ना, और एन जे ए सी को लाया भी गया था 2015 में लेकर आ गए थे, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर बेसिकली स्ट्रक डाउन कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ने इसको खारिज कर दिया था। तो इसको बेसिकली लाने का पर्पज़ ये था कि इसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया तो होंगे ही, साथ ही साथ में जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस हैं वो भी होंगे। उसके अलावा हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, लोकसभा के अपोजिशन लीडर, हमारे लॉ मिनिस्टर, ये सारे लोग भी होंगे। मतलब केवल इन जजेस का ही रोल नहीं होगा, इसके अलावा कई सारे और भी लोग होंगे जो कि हमारे गवर्नमेंट के अंदर में आते हैं, उनका रोल भी होगा। तो मतलब यहाँ पे एन जे ए सी के माध्यम से जब भी हम लोग जजेस का अपॉइंटमेंट या ट्रांसमिशन करते हैं ना, ट्रांसफ़र करते हैं, तो वहाँ पे क्या होगा कि सरकार का भी एक बहुत बड़ा रोल होगा, केंद्र सरकार का रोल होगा, ठीक है। ये बात यहाँ पर बताई जा रही है। तो इन्होंने प्रस्ताव ये रखा कि कॉलेजियम सिस्टम को कर दिया जाए ख़त्म, एन जे ए सी को लेकर आया जाए। सरकार एन जे ए सी को लेकर आ गई थी। अब होना हुआ क्या, जब एन जे ए सी को लेकर आई तो यहाँ पे हमारा सुप्रीम कोर्ट आया बीच में। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अब आप यहाँ पर ना कोई एक लिमिट क्रॉस कर रहे हो। इसमें क्या कर रहे हो आप, जो हमारी जजेस की इंडिपेंडेंसी है ना, क्योंकि जज जो है ना, हमारी जो जुडिशरी है, हमारे देश की जो जुडिशरी है वो इंडिपेंडेंट है। तो सुप्रीम कोर्ट का कहना यहाँ पर यह है कि जो कोर्ट की इंडिपेंडेंसी है आप वो ख़त्म कर रहे हो, ठीक है ना। आप कोर्ट को इंडिपेंडेंट छोड़ ही नहीं रहे हो, क्योंकि यहाँ पे केंद्र सरकार का इन्वॉल्वमेंट आ जाएगा, केंद्र सरकार अपने हिसाब से जजेस को अपॉइंट करना शुरू कर देगी। फिर फिर क्या होगा, आगे इसका बहुत बुरा इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, है ना। कोई डिसीजन केंद्र सरकार ने लिया है, सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा है, तो वही उनके पक्ष में चले जाएगा, जो कि नहीं जाना चाहिए था। ऐसा कुछ भी हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंसी ख़त्म कर रहे हो आप, और इस चक्कर में हम जो ये आप लेकर आए हो ना एनजेसी, ये ख़त्म कर रहे हैं। एनजेसी को आगे बढ़ावा दिया ही नहीं गया, एनजेसी वहीं पर रद्द कर दिया गया, ठीक है। तो आप कहोगे 2015 की बात है, आज क्यों बता रहे हो? अब ये इसलिए चर्चा में है क्योंकि वापस से मांग उठ चुकी है कि कॉलेजियम सिस्टम नहीं होना चाहिए, कॉलेजियम सिस्टम की जगह एनजेसी होना चाहिए, ये वापस से मांग उठी है। अब वापस से मांग उठते उठते रिसेंटली क्या होता है कि जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़ साहब, इन्होंने यहाँ पर एक बात बोल दी। क्या बोला इन्होंने? इन्होंने ये बोला कि सुप्रीम कोर्ट जो है ना, या फिर हमारी जो जुडिशरी है वो होती कौन है। इस प्रकार से पार्लियामेंट के जो भी यहाँ पर लॉज हैं, पार्लियामेंट एक कानून बना रही है, उसको खारिज करने वाली सुप्रीम कोर्ट होती कौन है। सुप्रीम कोर्ट का ऐसा कोई हक नहीं है कि जो पार्लियामेंट के लॉज है उसको यहाँ पे खारिज कर दे या फिर ख़त्म कर दे। ये बात हमारे वाइस प्रेसिडेंट बोलते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट फिर से बीच में आता है। सुप्रीम कोर्ट और सरकार के बीच में एक लड़ाई सी छिड़ जाती है। सुप्रीम कोर्ट क्या बोलता है कि शायद आपने बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्रिन के बारे में नहीं पढ़ा है। आप बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को पढ़ो। बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन के अंदर कई सारी चीज़ें ऐसी बोली गई हैं जिसको आप कभी नहीं बदल सकते हो। आप कुछ भी बदलो संविधान में, वो चीज़ें आप नहीं बदल सकते हो। क्या है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, मैं आपको आगे बताऊंगा। तो ये बात यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की साइड से बोली गई है। तो क्या होता है कि जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट हैं जगदीप धनखड़ साहब, वो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को भी चैलेंज कर देते हैं। वो बोलते हैं कि यहाँ पर बोलते क्या है, यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के इस लैंडमार्क जजमेंट के ऊपर वो क्वेश्चन उठाने लगते हैं, ठीक है। तो जगदीप धनखड़ साहब ने क्या किया, उस जजमेंट के ऊपर भी यहाँ पर क्वेश्चन उठाया। सुप्रीम कोर्ट का अभी तक का सबसे बड़ा जजमेंट है वो बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन वाला, ठीक है। इतनी कहानी आपको समझ में आई। अब आगे की कहानी को डिस्कस करते हैं, आर्टिकल के अंदर के जो रेलिवेंट पॉइंट्स हैं पॉइंट्स हैं उसको जानते हैं। ये मैंने आपको बता दिया कि हाँ, जगदीप धनखड़ साहब ने सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट था बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ डॉक्ट्रिन को लेकर, इसको लेकर कुछ जो क्वेश्चन है वो उठाने स्टार्ट कर दिए हैं। उनका कहना यहाँ पर यह है कि जो जुडिशरी है ना, यह पार्लियामेंट की पावर को इस प्रकार से कंट्रोल नहीं कर सकती है। पार्लियामेंट के पास में पावर है, पूरी ताकत है कि वो संविधान को बदल सके, अमेंड कर सके, लॉज को फ्रेम कर सके, इसमें जुडिशरी का कोई हक नहीं है। तो इनका यहाँ पर यह कहना है, बट जुडिशरी बीच में आती है और उनको याद दिलाती है केशवानंदा भारती केस के बारे में। अब आपको ये क्या चीज़ है, तो जो केशवानंदा भारती केस हुआ था ना, Kesavananda Bharati versus state of Kerala का ये केस था, और इस केस में ही बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन जो चीज़ है ना, ये इवॉल्व हुई थी, ये निकल गया था, ये कॉन्सेप्ट नया बना था। तो समझेंगे इस पर्टिकुलर केस के बारे में। तो न्यूज़ समरी में हम इस केस के बारे में भी जानेंगे। जो केशवानंदा भारती केस है बहुत पुराना केस है, 1973 का केस है।
इस केस के अंदर यहाँ पे एक लैंडमार्क जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट में मतलब जो सुप्रीम कोर्ट की सबसे बड़ी बेंच है ना, वो तभी बैठी थी, तेरह जज बैठे थे, तेरह जज के बीच में यहाँ पर आप कह सकते हो सुनवाई चली थी। सुनवाई किस चीज़ की थी? सुनवाई यहाँ पर ये थी कि क्या जो हमारे संविधान में, जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स दिए गए हैं, आपको पता होगा जो आपके अधिकार हैं फंडामेंटल राइट्स की अगर हम लोग बात करें तो बारह से पैंतीस तक सारे के सारे फंडामेंटल राइट्स हैं। तो बात ये चल रही थी क्या हमारे पार्लियामेंट के पास में, क्योंकि पार्लियामेंट के पास में ताकत है अमेंडमेंट करने की, संविधान में कुछ बदलाव करने की, कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करने की, है ना, वहीं से पास होता है। तो बोला यह जा रहा था क्या फंडामेंटल राइट्स जो बारह से पैंतीस तक जितने भी फंडामेंटल राइट्स हमारे संविधान में मेंशन्ड हैं, क्या पार्लियामेंट उनको कभी छीन सकता है? लोगों के फंडामेंटल राइट्स को छीन सकता है? क्या ऐसा हो सकता है क्या? तो ये बात यहाँ पर, ये पर्टिकुलर केस जो है केशवानंदा भारती केस के अंदर सुनवाई इसकी की जा रही थी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर तेरह जज बैठे हुए थे। अब तेरह जज की जो केस इन्होंने सुनवाई की है ना, इसमें यहाँ पर एक वर्डिक्ट आता है जिसमें से सात और छः की मेजोरिटी आती है, यानी छः जज तो यहाँ पे इसके अगेंस्ट में हो जाते हैं, सात जज यहाँ पर इसको फेवर करते हैं। हाँ, पार्लियामेंट कर सकता है, पार्लियामेंट लोगों के मतलब संविधान के अंदर बदलाव कर सकता है, पार्लियामेंट के पास में पावर है, लेकिन एक चीज़ नहीं कर सकता, और यहीं पर आ जाता है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, कि बेसिक स्ट्रक्चर को आप हाथ नहीं लगा सकते। आप संविधान में जो बदलना है बदल दो, जो अमेंडमेंट करना है कर लो, बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को आप नहीं बदल सकते। ये बात यहाँ पर केशवानंदा भारती केस के अंदर आई थी। तो आप सोच रहे होंगे सर ये बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन है क्या, आगे मैं आपको बताऊंगा, अभी थोड़ा सा रुको। बात क्लियर हो गई, इतना आपको समझ में आ गया, आगे आते हैं। अब उसके बाद में कोर्ट ने तो ये बात बता दी थी, ठीक है। बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन क्या है मैं आपको अभी यहाँ पे समझाऊंगा कि कैसे यहाँ पर इसका इवोल्यूशन होता है। तो इस पर्टिकुलर केस में कोर्ट ने रूल किया और बोला पार्लियामेंट के पास में पावर है और पार्लियामेंट यहाँ पर ठीक है जो बदलाव करना चाहे कर सकती है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन को आप हाथ नहीं लगाओगे, संविधान का बेसिक स्ट्रक्चर आप बिल्कुल भी बदल नहीं सकते हो, ठीक है। अब पार्लियामेंट ने अपना सॉरी जज जज का ये जो सुनवाई आ गई है नाइनटीन सेवेंटी थ्री में, जज ने यहाँ पर अपना जो ऑर्डर है वो जो दे दिया था। उसके बाद पार्लियामेंट ने क्या किया, इस कोर्ट के इस ऑर्डर के ऊपर रिएक्ट किया। क्या रिएक्ट किया, पार्लियामेंट यहाँ पे क्या करता है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट को लेकर आता है। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट जो बयालीसवां संशोधन था ये लेकर आया गया, और इस संशोधन के माध्यम से जो आर्टिकल तीन सौ अड़सठ है इसके अंदर पार्लियामेंट ने बदलाव करने की कोशिश की, चेंज करने की कोशिश की। और इन्होंने यहाँ पर क्या बोला, इन्होंने चेंज ये किया कि पार्लियामेंट के पास में अनलिमिटेड पावर मिलेंगी, पार्लियामेंट की पावर नो लिमिटेशन के साथ में होगी, कोई लिमिट नहीं होगी। तो इस प्रकार का अमेंडमेंट यहाँ पर किया जा रहा था। प्लस कोई भी अमेंडमेंट पार्लियामेंट में होगा तो वो कोर्ट में नहीं सुनाई जाएगी, ठीक है, कोर्ट की सुनवाई नहीं होगी उसके ऊपर, मतलब पार्लियामेंट अपने हिसाब से जो करना चाहे कर सकती है, अनलिमिटेड पावर की मांग कर रही थी यहाँ पर। लेकिन होता क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ने ये, क्योंकि पार्लियामेंट ने नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में ये काम किया था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के तहत अपने आप की पावर्स बढ़ाने की बात की थी। सुप्रीम कोर्ट ने एक और केस देखा उन्नीस सौ अस्सी में, मिनर्वा मिल्स केस, और उसमें यहाँ पे पार्लियामेंट का ये जो पर्टिकुलर मामला था ना, इसको यहाँ पे ख़त्म ही कर दिया। उन्होंने यहाँ पर बोला कि आप जुडिशियल रिव्यू के बिना कोई काम करना चाहते हो, ऐसा नहीं हो सकता।
ठीक है, तो ये बात आपको देखने को मिलेगी, मतलब कि जुडिशियल रिव्यू होना चाहिए। और पार्लियामेंट क्या कर रहा था 1976 के अंदर में, इनका फोकस ये था कि हम जो भी अमेंडमेंट करें, जो भी बदलाव करना चाहें, ठीक है, यहाँ पे जुडिशरी का कोई रोल ना हो, कोई बदलाव अगर होता भी है तो उसमें यहाँ पर जुडिशरी उसको रिव्यू ना करे, हम जो करें वो सही है, हमारी पावर्स अनलिमिटेड हो, ये पार्लियामेंट ने कोशिश की थी। बट इसको यहाँ पे आगे बढ़ने नहीं दिया क्योंकि बीच में आ जाता है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, इसको यहाँ पे आप नहीं बदल सकते। अब आप कहोगे सर अब तो बता दो बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है क्या, चलो अब यहाँ पे समझते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में ज़्यादा कुछ बताया नहीं है। देखो प्रॉपरली अभी तक इसके बारे में कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है, बट जैसे जैसे कोई ना कोई जजमेंट आता रहता है, नए नए केस आते रहते हैं, नए नए मामले आते रहते हैं, तो वो चीज़ें इसके अंदर ऐड होती हुई चलती हैं। अभी के समय पर बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन में क्या क्या आता है, आपके संविधान की सुप्रीमेसी, आपका संविधान सबसे ऊपर है, ये चीज़ आ गया। इंडिया की सोवरेनिटी, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, जो इंडिया का ये जो नेचर है ना, सोवरेन, डेमोक्रेटिक और रिपब्लिक नेचर, ये चीज़ आ जाती है। मतलब कुछ भी करो आप इन चीज़ों को नहीं बदल सकते। दूसरा जो पावर्स का सेपरेशन है, हमारा लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी। लेजिस्लेचर जो कानून को बना रहा है, एग्जीक्यूटिव जो इंप्लीमेंट कर रहा है, जुडिशरी जो कि बेसिकली देख रहा है कि कानून का सही से मतलब उसको लागू किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, उसका उल्लंघन तो नहीं हो रहा, उल्लंघन हो रहा है तो यहाँ पे जुडिशरी के अंदर वो केस देखा जाएगा। तो जो पावर्स हैं इन तीनों के बीच में बटी हुई हैं, ये भी हमारा बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर में है, यानी आप इनको भी नहीं बदल सकते, इन पावर्स को आप छीन नहीं सकते या चेंज नहीं कर सकते। देन जुडिशियल रिव्यू भी यहाँ पर बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में है, यानी कि आप पार्लियामेंट अगर कोई यहाँ पर अमेंडमेंट कर रहा है, कोई चीज़ कर रहा है, तो यहाँ पे जुडिशियल रिव्यू भी हो सकता है और इसको पार्लियामेंट नहीं हटा सकता, यानी जजेस भी उसको रिव्यू कर सकते हैं। दूसरा पार्लियामेंट्री सिस्टम, ये भी बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर rule of law, principle of equality, free and fair election और सबसे इंपॉर्टेंट इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। यहीं पे गेम खत्म हो जाता है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने यही बोला है कि सर जुडिशरी को इंडिपेंडेंट ही रहने दो। सरकार बोलती है कि हम एनजेसी बनाएंगे जजेस का अपॉइंटमेंट करने के लिए और इसमें केंद्र सरकार का काफ़ी बड़ा रोल होगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट का कहना यह है कि आप बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन को देखो, वहाँ पर independence of judiciary basic structure of constitution के अंदर है, तो पार्लियामेंट चाहे कुछ भी करे इस बीएसटी को नहीं चेंज कर सकती, इसको नहीं बदल सकती, आप कुछ भी बदलो ये नहीं बदल सकती। और यहाँ पर जुडिशरी का इंडिपेंडेंस होना भी लिखा है, जुडिशरी एक इंडिपेंडेंट होना भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे सरकार का इन्वॉल्वमेंट हो हम ऐसा नहीं चाहते, हम अपने हिसाब से यहाँ पे काम कर लेंगे, कॉलेजियम सिस्टम जो भी है वो सब कुछ ठीक है, वो यहाँ पे उसके बेसिस पर सारा काम किया जाएगा। ठीक है, आई होप आपको ये सारी की सारी बातें जो हैं क्लियर हो चुकी हैं। ये था पर्टिकुलर मैटर, कॉलेजियम को एज अ टारगेट रखा गया, ये मैंने आपको मैटर समझाया, एनजेसी क्या है, क्या क्या आया ये आपने समझ लिया, कॉन्स्टिट्यूशन का फाउंडेशन के बारे में समझाया गया, बेसिक स्ट्रक्चर कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताया गया, तो राइटर ने क्या क्या मेंशन किया है सारी बातें आपको पता चल चुकी हैं। मिनेर्वा मिल्स केस के बारे में मैंने 1980 के वाले केस के अंदर बता दिया है कि यहाँ पर जुडिशियल रिव्यू का कॉन्सेप्ट क्या था, ये सारी बातें हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर ली हैं। ठीक है, तो ये था आज का हमारा इंपॉर्टेंट सा एडिटोरियल। अगले पर्टिकुलर एडिटोरियल पर आते हैं। देखो ये दोनों के दोनों आर्टिकल ना बिल्कुल सिमिलर हैं, सेम है, तो इसमें आपको डिफरेंस नहीं है, तो आप यहाँ पर इसको ऐसे ही एज इट इज़ कवर करना।
आगे आते हैं, एक आखिरी आर्टिकल और है। ये आर्टिकल हमारे टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पर भी मेंशन है। एक छोटा सा आर्टिकल है, ज़्यादा कुछ यहाँ पे है नहीं। बात की जा रही है वायरल न्यूट्रिशन के बारे में। पता है ये आर्टिकल मैंने आपके साथ में एक दिन डिस्कस किया था थंबनेल वाले आर्टिकल में। 5 जनवरी को लगभग मैंने थंबनेल बनाया था और काफ़ी सारे लोगों ने, मतलब कभी-कभी थंबनेल आप देखोगे ना ऐसा लगता है थोड़ा अजीब सा हो जाता है कि यहाँ पे क्या बना दिया। तो कुछ लोगों ने वहाँ पे उस दिन कमेंट भी किया था कि सर आपने थंबनेल कैसा बना दिया है, लेकिन कोई बात नहीं, ऐसा देखो होता रहता है। अब 6 जनवरी का थंबनेल मैंने जो बनाया था ना, वो ये वाला थंबनेल मैंने बनाया था, पहली बार वैज्ञानिकों को मिला वायरस खाने वाला जीव, क्या कोरोना जैसी बीमारियां हो जाएंगी ख़त्म, इस प्रकार का थंबनेल मैंने बनाया था। काफ़ी लोगों ने बोला कि सर यार कैसा थंबनेल बनाते हो, मतलब ऐसा लगता है क्लिक बेट कर रहे हो। देखो आज ना Newspaper के अंदर इसके ऊपर एडिटोरियल आ चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख पाओगे एक पूरा का पूरा एडिटोरियल है वायरल न्यूट्रिशन के बारे में। वही वायरस जिसके बारे में हम बात कर रहे थे, वैज्ञानिकों को जो वायरस मिला है ना, जो कि जीव को खाता है, उसी के बारे में चर्चा की जा रही है, यानी कि वेरोवोर के बारे में। तो एक एडिटोरियल आया तो मैंने सोचा यार चलो उस कमेंट के बारे में ज़रूर से मेंशन करेंगे, मतलब इसी चक्कर में मैंने इस आर्टिकल को ज़रूर से लिया है डिस्कस करने के लिए। चलो थोड़ा सा जान लेते हैं आखिरकार क्या है, इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन के लिए हो ही जाता है। तो बात यहाँ पर की जा रही है वेरोवोर के बारे में। तो वेरोवोर एक प्रकार का नया वायर, वेरोवोर बेसिकली एक ऑर्गेनिज्म है, एक ऑर्गेनिज्म है जो कि क्या करता है, वायरस को खाने का काम करता है। तो वेरोवोर एक ऑर्गेनिज्म है जो कि वायरस को खाने का काम करता है। तो बेसिकली यहाँ पर वायरस नहीं है, ये एक जीव है, ठीक है ना। तो ध्यान रखना, वायरस को खाने वाला जीव है जिसको नाम दिया गया है वेरोवोर। तो रिसेंटली यहाँ पर इसको फाउंड किया गया है, जिसकी वजह से ये चर्चा में है। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे डिटेलिंग्स जो है इसके बारे में बताता हूँ। देखो पिछले कुछ समय में हुआ क्या है ना, पूरे दुनिया भर में अलग अलग जो वायरस है इसकी परेशानियाँ काफ़ी ज़्यादा बढ़ती रहीं। कोरोना वायरस ने तो पूरे दुनिया में यहाँ पर आप कह सकते हो हाहाकार मचा दिया था। लेकिन इस बार जो जीव मिला है जिसको वेरोवोर हम बोल रहे हैं, वो हमारे लिए कारगर साबित हो सकता है, क्योंकि ये जीव दूसरे वायरस को खाने का काम करता है। अमेरिका के अंदर एक यूनिवर्सिटी है, जिस यूनिवर्सिटी का यहाँ पर नाम दिया गया है, जिसका नाम है नेब्रास्का लिंकन यूनिवर्सिटी, ठीक है ना। तो इस यूनिवर्सिटी ने बेसिकली वैज्ञानिक, इस यूनिवर्सिटी के जो वैज्ञानिक हैं, इन्होंने यहाँ पर एक ऐसे जीव की खोज की है जो कि दूसरे वायरस को खाकर उनकी संख्या कम करता है और अपना साइज़ बढ़ाता जाता है। ऐसा जीव हम लोग को मिला है जिसको नाम दिया गया है वेरोवोर। और ध्यान रखना, ये संभव है कि आने वाले समय में हम लोग इस वायरस का इस्तेमाल कर सकें, जो नुकसान पहुंचाने वाले वायरस है ना, उनको ख़त्म करने के लिए। हालांकि इसे एक जीव की तरह माना जा रहा है। दरअसल आप देखोगे इस जीव को प्लैंकटन कहा जाता है। क्या बोला जाता है? प्लैंकटन। तो इसके बारे में भी मेंशन किया गया है, ये प्लैंकटन हम इसको बोलते हैं। आगे आते हैं, ये जो बेसिकली प्लैंकटन है ना, ये साफ़ पानी में मिलता है, साफ़ पानी में पाया जाता है। ये जीव एक ऐसा जीव है जो केवल वायरस को खाता है। ऐसे पहले भी कई जीव मिले हैं जो कि वायरस को खाने का काम करता है, लेकिन ये इकलौता ऐसा जीव है जो केवल और केवल वायरस को ही खाता है, खा खा कर अपने आकार को बढ़ाता है।
इस वीरोवोर की एक सूंड है, जैसे एक सूंड है छोटी सी, यहाँ पे बोला गया है, वैज्ञानिकों ने इस वीरोवोर का जो नाम दिया है ना, यहाँ पर बेसिकली एक सूंड की वजह से भी दिया है, क्योंकि यहाँ पे हमने देखा है, इसको हल्तेरिया के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखना। आपसे पूछा जाए हल्तेरिया क्या है या वीरोवोर क्या है, तो इसको हल्तेरिया के नाम से भी, हल्तेरिया के नाम से भी जाना जाया जाता है। तो पानी में ये अपने बाल जैसे पतले से सूंड को लहराता है, उसी से वायरस को पकड़ कर खाता है। और लैब में पता है हमने इसकी टेस्टिंग भी की है, लैब में इस जीव ने क्या किया, जो क्लोरोवायरस होता है, क्लोरोवायरस को खाया और क्लोरोवायरस को खाकर यहाँ पर अपनी जो क्षमताएँ वो दिखाई हैं। तो हेल्टेरिया ने अपनी संख्या जो है ना दुनिया भर में, मतलब आप कह सकते हो साफ़ पानी में देखने को मिली है। जो फ्रेश वाटर है उसके अंदर यहाँ पर इनकी संख्या पाई जाती है और फ्रेश वाटर में यहाँ पर इनकी संख्या बढ़ जाती है, वायरस को खाकर अपनी संख्या को बढ़ाते हैं। ठीक है, तो ध्यान रखना एक वायरस को खाने वाली जीव है और ये हेल्थेरिया की एक स्पीशी कहलाती है, ये हमने डिस्कस कर लिया है। ये न्यूक्लियस, न्यूक्लिक एसिड, नाइट्रोजन और फॉस्फोरस से मिलकर बना हुआ है। ये बड़े मात्रा में जो वायरस उनको खा सकता है। लैब में हमने देखा इसने जो क्लोरोवायरस है उसको काफ़ी ज़्यादा खाया और अपने साइज़ को बढ़ाया, इस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो वीरोवोर क्या है ध्यान रखना, मैंने आपको केवल और केवल काम की बातें यहाँ पर बता दी हैं। ये था पर्टिकुलर एडिटोरियल। एक छोटा सा आर्टिकल और है हमारे Newspaper में, देखो ये सबको हम डिस्कस कर चुके हैं, जैन कम्युनिटी वाला डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर रिपब्लिक डे परेड के बारे में चर्चा की जा रही है। तो जो अभी यहाँ पे 26 जनवरी पर परेड चलने वाली है ना, यहाँ पे आप कह सकते हो जो वीआईपी है वो अब की बार काफ़ी वी आई कम वीआईपी को इन्वाइट किया गया है। प्लस बत्तीस हज़ार सीट्स देखने को मिलेंगी जनरल पब्लिक के लिए, जो कि यहाँ पर इस रिपब्लिक परेड को देख सकेंगे लाइव। देन उसके बाद में बोला जा रहा है कि इजिप्ट के जो बेसिकली अब की बार प्रेसिडेंट है इनको इन्वाइट किया गया है। तो इजिप्ट के प्रेसिडेंट है अब्दुल फताह एल तो एल एल सी सी, इनको यहाँ पर बुलाया जा रहा है। अब की बार पहली बार जो है इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट है वो यहाँ पे विजिट करेंगे और इस परेड का जो है वो आनंद लेने वाले हैं। ठीक है, तो ये था हमारा आज का overall discussion. I hope guys आपको मज़ा आ चुका होगा। सारी इंपॉर्टेंट रेलिवेंट चीज़ें हमने कवर कर ली हैं, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी। अब फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स को सवाल को देखते हैं कि कौन सी, मतलब विच ऑफ द फॉलोइंग है, कौन सी कौन सी बॉडी ऐसी है जो कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को रिलीज़ करती है। तो इसका सही उत्तर है option number A, World Economic Forum. World Economic Forum publish, World Economic Forum publish करता है हमारे ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स को, इस रिपोर्ट को। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।